आपने जो थंबनेल और अभी ये वीडियो देखा है इसको अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, उससे पहले वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। So hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily The Hindu and Indian Express news and editorial analysis of 11th of July 2022. तो गाइस आज है तारीख 11 जुलाई 2022 और है मंडे। देखेंगे आज के the Hindu and Indian Express newspaper को, कंप्लीट न्यूज़पेपर्स को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू भी आपको ये टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, जाकर इसको ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है इजिप्ट को, काफ़ी चर्चा में है तो अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, डेफिनेटली आप सभी लोग यहाँ पे इसको सॉल्व कर पाओगे। यहाँ पे चर्चा की गई है जो एलिसा प्रोजेक्ट है, that is evolved laser interferometer space antenna. ये जो एलिसा प्रोजेक्ट है इसका पर्पस क्या है ये आपको बताना है। Option A to detect neutrinos, option B to detect gravitational waves, option C to detect the effectiveness of missile defence system, या फिर option D to study the effect of solar flares on our communication system. तो इसका आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज़ वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। पहले देखते हैं कि जो आपने आज का थंबनेल देखा है और जो वीडियो देखा है उसके अंदर क्या इन्फॉर्मेशन है। अब जो भी आप लोगों ने यहाँ पे कंटेंट स्टार्टिंग में देखा उसको आप लोग जीएस पेपर 4 एथिक्स के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो। देखो यहाँ पे चर्चा की गई है एक इंसान की जिसका नाम है सुकेश चंद्रशेखर। ये एक कॉनमैन है। अब पहली चीज़ कॉनमैन क्या होता है, कॉनमैन एक होता है बहुत बड़ा ठग, जो कि यहाँ पे दूसरों को ठगने का काम करता है। वही चीज़ यहाँ पे सुकेश चंद्रशेखर ने भी की है।
जिसका पिक्चर आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। इनफैक्ट आपने थंबनेल में जो पिक्चर देखा है वो भी यहाँ पर इसी का पिक्चर देखने को मिलेगा। अब होता क्या है, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर कल ये आर्टिकल अपडेट हुआ था, आज के न्यूज़पेपर के अंदर ये आर्टिकल प्रेजेंट है। तो इसका थोड़ा सा हम लोग जीएस पेपर फोर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे तो आगे डिस्कस करेंगे। तो हुआ क्या, Conman सुकेश ने लगभग 1.5 करोड़ रुपीस पर मंथ दिया है किसको, जेल स्टाफ को, जिसके अंदर यहाँ पर 81 लोगों को अभी बुक कर लिया गया है। तो 81 लोगों को बुक किया गया है जिनको ये 1.5 करोड़ रुपीस पे किए गए थे Conman सुकेश के थ्रू। अच्छा, ये पैसा क्यों पे किया गया जेल के स्टाफ को? जेल के स्टाफ को इसलिए पैसा ये दिया गया ताकि जो सुकेश है वो अपना काम आराम से जेल के अंदर बैठकर भी कर सके। और काम क्या है इसका, दूसरों को ठगने का। और इसने काम किया भी, जेल के अंदर बैठकर भी यहाँ पर दूसरों को ठगा है। करोड़ों में बहुत सारा रुपया दूसरों लोगों से निकाला है इसने। कैसे निकाला है वो अभी थोड़ी देर में समझते हैं। अब देखो यहाँ पर इसकी कहानी काफ़ी लंबी सी है, लेकिन मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में बताता हूँ। काफ़ी बार ये अरेस्ट हुआ है, काफ़ी बार मतलब बीच बीच में काफ़ी बार ये अरेस्ट होता रहा है। किस केस में? इसी ठगी के केस में, है ना। जो आपने jacquelinefernandez के साथ में फ़ोटो देखा है, तो वैसे ही यहाँ पे इसके साथ उस समय भी किया गया था। बहुत सारे गिफ्ट्स वगैरह प्रोवाइड करवाए गए थे, है ना। फिर उसके साथ में इस प्रकार से पिक्चर क्लिक करी गई jacquelinefernandez के साथ में इसके थ्रू। तो वहाँ पे भी यही काम, यही ठगी की गई थी। अभी आप लोग देखोगे क्या हुआ था, ये बीच में जेल गया। जब यहाँ पर इसको तिहाड़ जेल के अंदर बंद किया गया तो तिहाड़ जेल के अंदर वो क्या देखता है कि फोर्टिस हेल्थ केयर के प्रमोटर कौन, फोर्टिस हेल्थ केयर के प्रमोटर शविंदर सिंह, ये आपको नाम दिख रहा है, ये भी यहाँ पर तिहाड़ जेल में बंद है। अब होता क्या है यहाँ पर, जब ये Conman शविंदर सिंह को देखता है तो जेल के अंदर ही अपना इसने दिमाग दौड़ा लिया। तो आप देखो यहाँ पर कितना ज़्यादा शातिर दिमाग है। यहाँ पे क्या हुआ, शविंदर सिंह का सहारा लेकर शविंदर सिंह की वाइफ अदिति सिंह से बहुत सारा पैसा वसूला। कितना, लगभग यहाँ पर 200 करोड़ रुपए एक्सटॉर्ट किया गया है, 200 करोड़ रुपए वसूले गए हैं। तो 200 करोड़ रुपए का एक्सटॉर्शन इस Conman के थ्रू किया गया। हुआ क्या, अब यार फोर्टिस हेल्थ केयर के प्रमोटर हैं शविंदर सिंह, ठीक है ना। अब क्या होता है, ये भी जेल में बंद होते हैं तिहाड़ जेल के अंदर, वहाँ पे Conman भी होता है। अब Conman सभी लोगों को देखता है, अच्छे से जांच पड़ताल करता है। उसके बाद में ये करता क्या था, ये फ़ोन कॉल्स पर अगर हम लोग बात करें तो चीज़ों को इस तरीके से हैक करके कह लो या फिर यहाँ पे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कह लो, तो अपने आप को गवर्नमेंट से रिलेटेड बताता था। जैसे यहाँ पर अभी जो शविंदर सिंह की वाइफ है अदिति सिंह, इनको फ़ोन करके क्या बोला कि आपके हस्बैंड को मैं निकाल दूंगा। देखो अब जो भी जेल के अंदर है वो हमेशा यहाँ पर निकलना चाहता है, यार मेरा जल्दी से काम हो जाए। वैसे शविंदर सिंह है, ये और जल्दी से निकलना चाहते थे। तो यहाँ पे Conman ने किया गया, इन्होंने यहाँ पर शविंदर सिंह की वाइफ से कांटेक्ट किया, अदिति सिंह से, बोला कि मैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के डिपार्टमेंट से बोल रहा हूँ या फिर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के बिहाफ में बोल रहा हूँ। और ऐसा बोलते हुए यहाँ पर अदिति सिंह को विश्वास दिलाते हुए उनसे पैसा निकाल लिया। लगभग कितना, 200 करोड़ रुपए तक का यहाँ पर ये पैसा निकाला गया। अब ये पैसा क्यों निकाला गया था? क्योंकि इसने विश्वास दिलाया अदिति सिंह को कि मैं आपके हस्बैंड को छुड़वा दूंगा। ये चीज़ें यहाँ पे हो रही थी। अब ये देखो एक और इंपॉर्टेंट बात निकल कर आती है कि जेल के अंदर बैठे बैठे ये काम कैसे कर लिया गया। जेल के अंदर बैठे बैठे ये काम इसलिए कर लिया गया क्योंकि जेल के स्टाफ का एक बहुत बड़ा सपोर्ट यहाँ पे कॉनमैन के साथ में था। अब आप कह सकते हो जो तिहाड़ जेल है उसमें अलग अलग कॉम्प्लेक्सेस आपको देखने को मिलेंगे। ये बात की जा रही है रोहिणी जेल की। तो रोहिणी जेल का जो स्टाफ था लगभग 81 ऑफिशियल्स थे, उनके अंडर में ऐसा काम कर लिया गया। क्यों? क्योंकि इन 81 ऑफिशियल्स का सपोर्ट था। अब सपोर्ट किस सेंस में था? क्योंकि कॉनमैन ने 81 ऑफिशियल्स को पैसा खिलाया था। ये आप लोग देख पाओगे, जैसे मैंने आपको बताया एक महीने के अंदर अंदर ये लगभग 81 ऑफिशियल्स को 1.5 करोड़ रुपीस दिए गए। मतलब 1.5 करोड़ सभी लोगों को यहाँ पे दे दिया गया था इस कॉनमैन के थ्रू। अब यहाँ पे आप कह सकते हो कि इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ इसको मिली थी तिहाड़ जेल के अंदर। एक कॉम्प्लेक्स है जिसके अंदर 40 से 45 कैदी रहते हैं, लेकिन उसमें इस अकेले को रखा गया था। ठीक है, इसके रूम के ऊपर जो कैमरा वगैरह लगा हुआ था उस कैमरे को भी मतलब ढक दिया गया था। कैमरे के अंदर में सारी चीज़ें नहीं दिखाई पड़ रही थी, यानी अपना काम ये बैठे बैठे कर रहा था आराम से जेल के अंदर से। और यहाँ जेल के अंदर से ही 200 करोड़ रुपए यहाँ पे इसने उड़ा लिए। तो ये एक्सटॉर्शन का केस यहाँ पर देखने को मिला। I hope आप लोगों ने इन चीज़ों को अच्छे से समझा। अब इसी के सेंस में क्या होता है, आप लोग ये देखो कि 81 जो ऑफिशियल्स थे यहाँ पे, जो 81 जेल स्टाफ थे, उनको बुक कर लिया गया है। ठीक है ना, और करना भी चाहिए क्योंकि यहाँ पे करप्शन का चार्जेस लगाया हुआ है, क्योंकि करप्शन का केस ऑलरेडी है। भाई देखो, एक आध तो होता व्यक्ति, 81 के 81 स्टाफ बिक चुके थे, सभी लोगों को यहाँ पर ये पैसा खिला दिया गया था और इन सभी लोगों के अंडर में ये काम चल रहा था। अब इसी के सेंस में एक चीज़ और निकल कर आती है, वो ये निकल कर आती है इकोनॉमिक ऑफेंस विंग जो है, इसने लगभग 81 ऑफिशियल्स को बुक कर लिया है और उसके बाद में अब इनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी और होनी भी चाहिए। तो आप करप्शन के अंदर यहाँ पे इस टॉपिक को ऐड कर सकते हो जीएस पेपर 4 एथिक्स के अंदर में। I hope आप लोगों ने इसको समझा। और जो आपने स्टार्टिंग में वीडियो और थंबनेल देखा था, ये जो पिक्चर्स देखी आपने, ये आपको गूगल पर मिल जाएंगी जब आप लोग Conman सुकेश चंद्र सर्च करोगे तो। देखो पहले मुझे भी नहीं पता था, अब मैंने इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आर्टिकल देखा तो थोड़ा सा समझा, फिर मैंने उसके बारे में थोड़ा सा और डिटेल से जाना, तो मैंने सोचा आपके साथ में यहाँ पे इसको डिस्कस किया जाए। यहाँ पे आप देखोगे ये रहा व्यक्ति, इसके थ्रू यहाँ पे सारी फ़ोटोज़ यहाँ पर रिवील करी गई हैं। इसने क्या किया, जैकलिन फर्नांडिस को भी बहुत सारे महंगे महंगे गिफ्ट्स दिए, कार और ये सारी चीज़ें, लगभग 10 करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च दिया था। और यहाँ पे जैकलिन फर्नांडिस को बोला कि मैं एक प्रोड्यूसर हूँ, 500 करोड़ रुपए की फिल्म बनाने वाला हूँ। भाई यही काम किया गया, यही काम नोरा फतेही के साथ भी किया गया था। अब यहाँ पे आप कह सकते हो उसको भी एक गाड़ी वगैरह गिफ्ट की गई थी। तो ये चीज़ें यहाँ पे कॉनमैन के थ्रू की गई हैं। अब यहाँ पे आप कह सकते हो कि झांसे में आ गए लोग बिना कुछ सोचे समझे, या कि इतना कुछ मिल रहा है, क्या फ्री में मिल सकता है इतना कुछ, वो भी आज के ज़माने में। तो इस प्रकार से आप कह सकते हो ये लोग झांसे में आ गए, एक लालच यहाँ पर देखने को मिला है और <laughs> यही बॉलीवुड की सच्चाई आपको देखने को मिल जाती है। ठीक है ना, चलो कोई बात नहीं, आगे आते हैं और स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को।
और पता है ये कहानी इंडियन एक्सप्रेस तक नहीं रुकी है। आप देख पाओगे The Hindu के आर्टिकल्स इसके ऊपर देखने को मिलेंगे। इकोनॉमिक ऑफेंस विंग ने यहाँ पे अभी चार्जशीट फाइल कर दी है Conman सुकेश चंद्र को जिसने सपोर्ट किया था उन सभी के अगेंस्ट में। फिर उसके बाद में अभी एक और आर्टिकल निकल कर आया था कि ईडी ने यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अभी jacquelinefernandez के साथ में काफ़ी सारी बातचीत भी करी थी और काफ़ी सारे जो एसेट्स वगैरह वो भी जब्त कर लिए थे। वो सारी इन्फॉर्मेशन रेगुलर बेसिस पर निकल कर आ रही है। तो अब कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। आगे कोई भी इस प्रकार के आर्टिकल आते हैं जो कि आते रहेंगे तब मैं आपको यहाँ पे यही वीडियो रिकमेंड करूँगा, आप यहाँ से समझ लोगे आराम से, ठीक है ना, जो भी नए व्यूअर्स होंगे। चलो आते हैं, स्टार्ट करते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे आता है एक और इम्पॉर्टेंट आर्टिकल, लेकिन उससे पहले वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना, क्योंकि एक लाइक करके आप लोग वीडियो को सपोर्ट कर सकते हो। साथ ही साथ में इंस्टाग्राम पर जाना और सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा, वहाँ पे भी कनेक्ट कर कर उस प्रोफाइल पर लगभग आपको सेवन थाउजेंड फॉलोवर्स मिल जाएंगे, तो वहाँ पे भी कनेक्ट कर कर आप लोग अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। अब ये देखो The Hindu पर फ्रंट पेज पर एक आर्टिकल है। देखो स्टार्ट करने से पहले एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, छोटी सी बात, वो ये है कि इस वीडियो के अंदर आपको The Hindu और इंडियन एक्सप्रेस का प्रॉपर कंपाइलेशन मिलेगा, यानी कि जो भी एडिटोरियल्स होंगे, टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट होगा, एक्सप्लेनर सेक्शन होगा, वो सारी चीज़ें आपको वीडियो के अंदर मिल जाती हैं। प्लस कुछ एक्स्ट्रा आर्टिकल्स जो अलग-अलग न्यूज़पेपर्स के अंदर कवर किए जाते हैं वो भी आप लोग को यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं, ठीक है। तो आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। बाकी शाम को आप लोग मेरे साथ में ज़रूर आना, शाम को हम लोग एम सी क्यूज़ को सॉल्व कर रहे हैं। शाम को एक वीडियो अपलोड होता है जो कि कल भी अपलोड हुआ था, उस पर लगभग पिछले तीन दिन से मैं एम सी क्यूज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। प्रीलिम्स क्रैकर के नाम से वो सीरीज़ है, जहाँ पे प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से डेली बेसिस पर एम सी क्यूज़ को तैयार कर रहे हैं और बिल्कुल प्रीलिम्स बेस्ड पैटर्न के ऊपर उसको तैयार किया जा रहा है। एक बार आप लोग जाकर उसको ज़रूर विजिट करना, काफ़ी सारे लोगों ने देखा है, बहुत ज़्यादा पसंद आया है। कल के वीडियो पर एक बहुत धाकड़ रिस्पॉन्स मिला है। कल शाम को मैंने वीडियो अपलोड किया था। वैसे जनरली शाम को जो वीडियो अपलोड हो रहा है उस पर शाम में ही एक हज़ार लाइक्स होते नहीं हैं, और कल मैंने लाइक्स करने के लिए बोला भी नहीं था और शाम में यहाँ पर एक हज़ार लाइक हो चुके थे। एक बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है, आप लोग प्लीज़ एक बार जाकर उस वीडियो को देखना। और जैसे हमने ये करंट अफेयर पढ़ लिए, अब शाम को हम लोग प्रीलिम्स के लिए एम सी क्यूज़ जो है वो सॉल्व करेंगे। आप लोग जो है प्रीलिम्स के लिए मेंटली प्रिपेयर हो जाओगे उस एम सी क्यूज़ की सीरीज़ के थ्रू, ठीक है ना। चलो अब इस आर्टिकल में चर्चा की जाती है श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस के बारे में। देखो आपको पता है श्रीलंका के अंदर हालात कैसे हैं। लगातार मैंने आपके साथ में एक छोटी से छोटी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी डिस्कस की है। छोटी से छोटी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कहने का मतलब है कि श्रीलंका में क्या हो रहा है, इसको लेकर कल मैंने एक छोटा सा शॉर्ट्स अपलोड किया था, शॉर्ट कल नहीं परसों अपलोड किया था, जहाँ पे हमने देखा है कि श्रीलंका का जो प्रेसिडेंशियल पैलेस है, जो वहाँ के राष्ट्रपति का घर है, वहाँ पे प्रोटेस्टर्स घुस चुके हैं। वहाँ पे स्विमिंग पूल के अंदर नहा रहे हैं, बेडरूम के अंदर सो रहे हैं, किचन के अंदर खाना बना रहे हैं। इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे जो प्रोटेस्टर्स हैं वो कर रहे हैं।
क्योंकि लोग जो है वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो चुके हैं। हालात बहुत ही ज़्यादा, मतलब होता है ना एक लिमिट होती है एक चीज़ की, वो लिमिट यहाँ पे क्रॉस हो चुकी है, इतने हालात ख़राब हैं। जो एसेंशियल आइटम्स है, इवन जो मेडिसिन्स वगैरह, दवाइयाँ वगैरह, उसके दाम भी बहुत ही ज़्यादा हैं, फ्यूल के दाम बहुत ज़्यादा हैं, लोग खाने को नहीं खा पा रहे हैं, मतलब कि लोगों को खाना नहीं मिल पा रहा है, इतने ज़्यादा महंगा महंगा सामान हो चुका है। वो सब हुआ है इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से। तो लोगों का कहना यह है कि भाई जो ये प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर हैं इन्होंने मिलकर खाया है और इनको रिज़ाइन कर देना चाहिए। तो इनके रेजिग्नेशन के लिए यहाँ पे लोगों ने खूब प्रोटेस्ट किया और ये सक्सेसफुल भी रहे। आज के टाइम पे श्रीलंका के अंदर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों ही रिज़ाइन कर चुके हैं। आज के टाइम पर वहाँ पे इन दोनों पोजीशन पर कोई भी नहीं है। तो आप इमेजिन कर सकते हो एक देश ऐसा, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा वहाँ पे, दोनों ही रिज़ाइन कर चुके इस बिगड़ती हुई सिचुएशन को देखकर। क्यों? क्योंकि लोगों ने देखा कि भाई खाने पीने की चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी हैं। इनफैक्ट यहाँ पर जो फ्यूल मेडिसिन है वो बहुत ज़्यादा महंगे हो चुके हैं। रोज़ाना यहाँ पर लोग मर रहे हैं इन चीज़ों के लिए। तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पे क्रिएट हो रही हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि करेंट टाइम पर सिचुएशन यह है कि अब यहाँ पे कौन प्रेसिडेंट बनेगा या कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा। तो इसको लेकर तुरंत फ्रेश इलेक्शंस तो हो हो नहीं सकते। फ्रेश इलेक्शन करवाने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो फ्रेश इलेक्शन ना होकर जो करेंट टाइम पर स्पीकर हैं महिंदा यापा अबेवर्धने, तो यहाँ पे आप कह सकते हो ये एक्टिंग प्रेसिडेंट की तरह काम करेंगे एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसा भी यहाँ पर बोला गया। संविधान के हिसाब से एक्टिंग प्रेसिडेंट की तरह यहाँ पे काम करने वाले हैं। अदरवाइज जो फ्रेश इलेक्शन है उसका होना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल आपको देखने को मिलेगा इस प्रकार से जो हालात क्रिएट हुए हैं इस समय पर खासकर। आप देखोगे ना श्रीलंका से रिलेटेड जो आर्टिकल है पेज नंबर टेन पर दो आर्टिकल है, थर्टीन पर आर्टिकल है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको फ्रंट पेज पर भी देखने को मिल जाता है। आई होप आपने समझ लिया कि हाँ लोगों के अंदर किस प्रकार से गुस्सा देखने को मिल रहा है। तो ये इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर कवर किया गया। इसके अलावा जो आपको अलग से पढ़ना है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मैं आपको बता देता हूँ। श्रीलंका के अंदर यह हालात हुए कैसे हैं ये आप लोगों को इसके बारे में जानना है, क्योंकि आपसे डेफिनेटली अब की बार क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं कि इस क्राइसिस के पीछे के कारण क्या क्या हैं। देखो कारण मैंने आपको काफ़ी बार समझा रखे हैं, नहीं पता है बहुत सारे जो फ्रेश व्यूअर्स हैं तो उनके बारे में भी हम लोग थोड़ा सोचते हुए चलते हैं और उनको भी यहाँ पे कवर करते हैं। देखो सबसे पहला कारण आपको देखने को मिलेगा कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। कोविड कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से पहले ही श्रीलंका के हालात बहुत ख़राब थे। बहुत सारा पैसा यहाँ पे लोन ले रखा था। चाइना ने इतना सारा पैसा यहाँ पे प्रोवाइड करवा रखा है श्रीलंका को कि वो जो उधार है वो चुकाने के लिए भी श्रीलंका को एक लोन लेना पड़ेगा, तो जाके वो अपना उधार को चुका पाएगा। ये हालात हैं करंट टाइम पर। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं कोविड नाइन्टीन की। जैसे ही कोविड नाइन्टीन आया, इसकी फर्स्ट वेव आती है 2020 के अंदर में और सिचुएशन बेकार होनी स्टार्ट हो जाती है, लोगों की जॉब्स छूटनी चालू हो जाती हैं, सब कुछ बंद हो जाता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद हो जाता है, व्यापार बंद हो जाता है पूरे लॉकडाउन के अंदर में। और इसमें सबसे बड़ा डिप श्रीलंका को मिलता है टूरिज्म सेक्टर में। मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दूं, श्रीलंका के अंदर ज़्यादातर जो इनकम जनरेशन, रेवेन्यू जनरेशन हो रहा है वो टूरिज्म से हो रहा है।
लोग घूमने जाते हैं और अब घूमने जाएंगे तो उस पर्टिकुलर एरिया में पैसा भी खर्चेंगे, पैसा खर्चेंगे वो कहाँ पे जाएगा, उनके इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूट होगा। वैसे ही आपको जो सिचुएशन है वो श्रीलंका के अंदर मतलब देखने को मिलती है। अब दुनिया भर से लोग जाते हैं घूमने, कोविड नाइन्टीन में कोई कहीं घूमने जा ही नहीं रहा था, तो टूरिज़्म सेक्टर बहुत बुरी तरह से यहाँ पर गिरा है। इसका एक सबसे बड़ा मतलब जो सरकार की रेवेन्यू कम हुई है उसमें एक सबसे बड़ा कारण यह देखने को मिलेगा। फिर एक और इम्पोर्टेंट बात मैंने क्या बताया, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट थम गया, वो सब रुक गया था कोविड नाइन्टीन के टाइम पे। और श्रीलंका यहाँ पर एक ऐसा देश है जो कि चाय की पत्ती वगैरह एक्सपोर्ट करता है, उससे बहुत सारा पैसा कमाता है। अब वो चीज़ें भी यहाँ पर रुक गई थी। उसके बाद मैं भी आपको और बताऊंगा कि यहाँ पर इनके जो सरकारी लोग उन्होंने क्या दिमाग चलाया था। फ़िलहाल ये जब सिचुएशन हुई तो इसमें क्या होने लगा कि लोगों की जो जॉब है वो जाने लगी। हज़ारों लोग यहाँ पे जॉबलेस हो चुके थे कंट्री के अंदर में। इनका जो फॉरेक्स रिजर्व है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है एक देश के पास में ना बहुत सारा फॉरेक्स रिजर्व होता है, जैसे इंडिया के पास में बहुत सारा फॉरेक्स रिजर्व है, उसमें हमारे पास डॉलर है, गोल्ड है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इस प्रकार से हर कंट्री के पास में होता है अपने आप को स्टेबल बनाने के लिए। जो श्रीलंका का फॉरेक्स रिजर्व है वो भी मतलब डिक्लाइन हो चुका है, आप कह सकते हो ख़त्म ही हो चुका है। ये हालात यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एक्सपोर्ट ख़त्म हो चुका है। एक्सपोर्ट के साथ साथ जो लोग काम कर रहे थे दूसरी जगह पर श्रीलंका से, मतलब श्रीलंका से निकल कर जाके दूसरी जगह में काम कर रहे थे, अब काम कर रहे थे, लॉकडाउन लगा, सब वापस आ गए। अब जो पहले काम करके पैसा भेज रहे थे वो पैसा भी नहीं आ रहा है, वहाँ से भी एक रास्ता बंद हो गया। तो ये प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगी। और उससे भी बढ़कर एक प्रॉब्लम जिसकी वजह से लोग काफ़ी नाराज़ भी हुए और होना भी चाहिए, वो यहाँ पर यह है कि श्रीलंका की सरकार की जो पॉलिसी है वो बहुत ही ज़्यादा बेकार रही है। वो सारी की सारी पॉलिसी फेल मार गई है। कोई स्ट्रैटेजी इन्होंने अपनाई नहीं कि यहाँ पे कि जो सिचुएशन उसको थोड़ा सा संभाला जा सके। इनफैक्ट जो भी इन्होंने यहाँ पे कदम उठाया वो उल्टा ही पड़ गया। अब इन्होंने क्या सोचा, इनकी सरकार ने ये सोचा कि हमें ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ बढ़ना चाहिए, हमें बिल्कुल शुद्ध सब कुछ यहाँ पे ग्रो करना चाहिए, जो अपनी फसल उगानी चाहिए वो बिल्कुल ऑर्गेनिक फार्मिंग होनी चाहिए, बिल्कुल भी फर्टिलाइज़र, खाद वगैरह का या केमिकल्स का हम लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब इन्होंने रातों रात ये डिसीज़न ले लिया और रातों रात में सब कुछ बैन कर दिया। अब किसी देश से खाद नहीं आएगा और फर्टिलाइज़र्स नहीं आएंगे और वो जो केमिकल्स वगैरह वो सब कुछ नहीं आएगा। अब होता क्या है, ऑर्गेनिक फार्मिंग में जैसे यहाँ पर इन्होंने स्विच किया, कुछ ही टाइम बाद पता ही चलता है इनका जो मतलब प्रोडक्शन है, खासकर क्रॉप्स का प्रोडक्शन है, वो बहुत तेज़ी से कम हो जाता है। फसलें यहाँ पे सारी बर्बाद हो जाती हैं। तो इससे यहाँ पे क्या होता है, इसके बाद ये हेल्प मांग जाते हैं चाइना से, और चाइना इनको यहाँ पे खाद प्रोवाइड करवाता है वो जिसमें कीड़ा लगा हुआ होता है। तो चाइना ने भी अपना गेम खेल दिया, कीड़ा लगा हुआ खाद देता है और श्रीलंका फिर उसको वापस भी करवाता है। फिर उसके बाद में फाइनली यहाँ पे इंडिया आता है इसकी मदद करने, और इंडिया ने काफ़ी सारा फर्टिलाइज़र जो है टाइम पर प्रोवाइड करवाया। तो जाके सिचुएशन इन फसल के मामले में, एग्रीकल्चर के मामले में थोड़ी सी स्टेबल हुई है, वरना यहाँ पर सिचुएशन और ख़त्म हो जाती है।
ये हालात आपको यहाँ पे श्रीलंका के अंदर देखने को मिल रहे हैं कि बिना कुछ सोचे समझे ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ यहाँ पर एकदम से उन्होंने कदम उठा लिया, जिसकी वजह से जो खाने पीने की चीज़ें हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा महंगी हो चुकी थी और जो चाय की पत्ती बची कुछ एक्सपोर्ट कर रहे थे वो भी एक्सपोर्ट नहीं हो पा रही थी। I hope आपने इसको समझा। अब क्वेश्चन ये ग्राउंड लेवल पर क्या हो रहा है। देखो ग्राउंड लेवल पर यह हो रहा है कि इकोनॉमी पूरी तरह से इकोनॉमी की धज्जियाँ उड़ चुकी हैं। श्रीलंकन जो रुपी है वो बहुत ही ज़्यादा डाउन हो चुका है। एक टाइम पे हमने देखा यूएस डॉलर के कंपैरिजन में 265 तक यह पहुंचा, अभी और ज़्यादा खतरनाक लेवल पर पहुंच चुका होगा। इनका जो फॉरेक्स रिजर्व है वो बहुत ज़्यादा ख़त्म हो चुका है। पता है इनके ऊपर उधार है सेवन बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का है। सेवन बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का उधार है। ये पैसा इन्होंने वापस से लौटाना है और इनके पास में जो फॉरेक्स रिजर्व है वो उधार से भी कहीं गुना ज़्यादा कम है। तो ये आप हालत लगा सकते हो, जितना उन्होंने कर्ज़ ले रखा है ना उससे कहीं गुना ज़्यादा कम इनके पास में कुछ पैसा देखने को मिलेगा, जिससे यहाँ पर अभी जो बचा कुचा देश है वो चल रहा है। तो ये करंट टाइम पे हालात आपको देखने को मिलेंगे श्रीलंका की। फिर इसके इम्प्लीकेशन जो है, इसका जो इम्पैक्ट है वो डायरेक्ट पब्लिक के ऊपर चल रहा है। क्या हुआ रहा है, कुकिंग गैस के प्राइसेस बढ़ गए, फ्यूल के प्राइसेस बढ़ गए, मेडिसिन के प्राइसेस बढ़ गए, जो आम चीज़ें खाने की उसके प्राइसेस बढ़ गए। उसके बाद आप कह सकते हो कि जो चीज़ें थोड़ी सी लग्जरी होती थी वो लग्जरी चीज़ों का तो नाम और निशान नहीं है, उसके दाम तो बहुत ही ज़्यादा आसमान की तरफ हैं। बट अभी यहाँ पे आप कह सकते हो लोगों ने जो अपने खाया करते थे खाना उसके अंदर कट डाउन कर दिया है। इस प्रकार के हालात श्रीलंका के अंदर हुए हैं। I hope आप लोगों ने अच्छी तरीके से पूरे आर्टिकल को समझ लिया है, प्लस इन रीजंस को अपने पास में लिख लिया है। अब सारे पॉइंट्स जो है लिख लेना जो भी आपको देखने को मिले थे स्क्रीन पर नीचे की साइड में। ये सब पॉइंट्स अगर आपको चाहिए नोट्स की फॉर्म में बनाने के लिए तो कहाँ से मिल जाएंगे, आप लोग जाके टेलीग्राम से मेरा पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, the Hindu plus Indian Express के नाम से वो पीडीएफ होगा, उसको डाउनलोड करना। और डाउनलोड करने के बाद में जैसे आप लोग एडोब एक्रोबेट ऐप के नाम पे जैसे उसको ओपन करोगे, ठीक है, एक ऐप भी डाउनलोड कर लेना, एडोब एक्रोबेट का है या फिर डब्ल्यू पी एस ऑफिस, ये दो ऐप होंगे। उसमें आप ओपन करोगे तो आपको ये सिंबल देखने को मिलेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे वो सारे नोट्स आपको देखने चालू हो जाएंगे, नहीं तो फिर काफ़ी सारी प्रॉब्लम आ सकती है, जैसा कि आती रहती है काफ़ी सारे लोगों को। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। यहाँ पे छोटे-छोटे काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं, जैसे कि आपको ये वाला आर्टिकल देखने को मिलेगा। हमारे आर्मी को ज़रूरत है नए यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स की, क्योंकि हमारे पास में हेलीकॉप्टर की काफ़ी ज़्यादा कमी है, तो इसको लेकर हम लोग काम कर रहे हैं। जो हमारा आर्मी एविएशन कॉर्प है वो आज के टाइम पर काफ़ी सारे हेलीकॉप्टर्स को लाने के काम कर रहा है। 2024 तक हमारे पास में नए अपाची अटैक हेलीकॉप्टर्स आने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, ऐसा क्यों, हम लोग को क्यों चाहिए नए हेलीकॉप्टर? क्योंकि करंट टाइम पर हम लोग दो हेलीकॉप्टर्स को ऑपरेट कर रहे हैं, एक है चीता और दूसरा है चेतक।
और ये चीता चेतक दोनों ही बहुत ज़्यादा पुराने हो चुके हैं, पचास पचास साल पुराने यहाँ पर हेलीकॉप्टर्स हो चुके हैं, तो इनको रिप्लेस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ चुकी है। ठीक है, थर्टी ईयर्स ओल्ड हो चुके हैं, तीस साल से भी ज़्यादा पुराने हो चुके हैं, तो इनको रिप्लेस करने की बहुत अर्जेंट रिक्वायरमेंट है। दैट इज़ वाई हम लोग ये स्टेप उठा रहे हैं। हमने रशिया के साथ में K A double two sixty utility helicopters की यहाँ पर डील की थी। इसको हमने डिसाइड किया था कि डिज़ाइन करेंगे इन ये जो हेलीकॉप्टर्स है लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स, जिसका नाम मैंने आपको बताया क्या है, के ए डबल टू सिक्सटी। तो ये जो हेलीकॉप्टर है इसको डिज़ाइन डेवलप करने के बारे में फोकस किया गया था, बट होता क्या यहाँ पर ये डील अभी थम सी जाती है क्योंकि रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर चला और उस वॉर के दौरान यहाँ पे कोई भी डिफेंस इंपोर्ट एक्सपोर्ट यहाँ पे हो नहीं पा रहा है, तो इसके अंदर भी यहाँ पर एक आप कह सकते हो रोक सी लग चुकी है। दैट इज़ वाई हम लोग ये अपाची हेलीकॉप्टर्स जो हैं अभी यूएसए से परचेज़ किया है हम लोगों ने पहले ही, और कुछ हेलीकॉप्टर्स को हम लोग अभी अपग्रेड करने के ऊपर फोकस कर रहे हैं। इनफैक्ट यहाँ पे जो कैबिनेट कमेटी है इन्होंने यहाँ पर यह बोला कि हम लोग अभी thirty nine A H six four Apache helicopters को यहाँ पे एक तरीके से परचेज़ कर चुके हैं यूएस से, और साथ ही साथ में हमारे इंडियन एयरफोर्स ने लगभग बाईस अपाची को भी परचेज़ किया है। ये एक डील करी थी दो हज़ार पंद्रह में सितंबर के महीने में, तब हम लोगों ने इन अपाची हेलीकॉप्टर को परचेज़ किया था। तो यूएसए से हमने अपाची को परचेज़ किया, ये भी आपको ध्यान में रखना है। फिर साल दो हज़ार इक्कीस में हम लोगों ने एक और फोकस किया कि कुछ यहाँ पे आ, मतलब जो हमारी आर्मी है उन्होंने यहाँ पे लगभग थर्टी हैरोन्स जो अनमैंड एरियल व्हीकल्स हैं यानी कि जो ड्रोन्स है वो यहाँ पे परचेज़ किए हैं इसराइल से। फिर अभी यहाँ पे आ, कुछ हमारे पास हेलीकॉप्टर्स हैं उनको हम लोग अपग्रेड करने के ऊपर फोकस कर रहे हैं। कुछ ड्रोन्स हम लोगों ने इसराइल से परचेज़ कर लिए हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मैंने आपको बता दिया क्योंकि करंट टाइम पे हमारे पास एक सौ नब्बे के आसपास चीता और चेतक हेलीकॉप्टर्स देखने को मिलेंगे, जिसमें से बहुत ज़्यादा हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो मतलब पाँच तो ऐसे हैं जो कि पचास साल पुराने हो चुके हैं, बहुत सारे तीस साल पुराने हो चुके हैं और बहुत सारे पचास से भी ज़्यादा साल हो चुके हैं उनको ऑपरेट करते करते। इसी वजह से यहाँ पर इनको रिप्लेस करने की आवश्यकता है। तो I hope आप लोगों ने यहाँ पर समझ लिया है। इसके अंदर कोई भी अलग से लिखने वाली इन्फॉर्मेशन नहीं है, बस खाली एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। आने वाले टाइम पर ये चर्चा में आता रहेगा। अगर हमारे, अगर हम लोग बात करें डिफेंस सेक्टर के अंदर एक प्रॉब्लम की, तो आप लोग उस प्रॉब्लम के अंदर ये पॉइंट ऐड कर सकते हो कि यहाँ हमारी आर्मी को एक नए हेलीकॉप्टर्स की यहाँ पर ज़रूरत डेफिनेटली है, ठीक है ना। उसके बाद में आते हैं अगले पर्टिकुलर आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, लेकिन यहाँ पर भी आप कह सकते हो कोई लिखने वाली इन्फॉर्मेशन नहीं है। क्या चर्चा की गई इसको समझ लेते हैं। यहाँ पे बोला गया कि गलवान वैली, गलवान वैली नाम तो आपको रट चुका होगा या नाम आपने काफ़ी बार सुन लिया होगा। ये आपको एल ई सी पर देखने को मिलेगा, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर। पहले मैं एक मैप ड्रॉ करूंगा, उसके थ्रू आपको समझाऊंगा तो और ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। चलो यहाँ पे एक छोटा सा हिस्सा लेते हैं और यहाँ पे एक मैप को ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। जब आप लोग यहाँ पर इंडिया के मैप को देखते हो, ऊपर जम्मू एंड कश्मीर वाला रीजन, ठीक है, सही से बना नहीं है, कोई बात नहीं, जैसा भी है समझ लेना। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये वाला जो रीजन है, पर्टिकुलर रीजन, इस वाले लाइन को हम लोग बोलते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। यहाँ पे एक लाइन आपको देखने को मिल जाएगी, इसको हम लोग बोलते हैं L O C, line of control.
ये जो एलओसी है ये पाकिस्तान वाली साइड में है और इधर यहाँ पे जो एलएसी है ये आपको चाइना वाली साइड में देखने को मिलता है। यहीं पर आपको गलवान वैली देखने को मिलेगा। गलवान वैली वो एरिया है जहाँ पे 2020 में, साल 2020 में आपको पता होगा चाइनीज़ जो सोल्जर्स है वो हमारी टेरिटरी के अंदर घुस कर आए और घुस कर आने के बाद में यहीं पर एक छोटी सी लड़ाइयाँ भी होती हैं चाइनीज़ सोल्जर्स और इंडियन सोल्जर्स के बीच में, जहाँ पे हमारे काफ़ी सारे जवान शहीद होते हैं और चाइना के बहुत सारे सोल्जर्स मारे भी जाते हैं। बहुत सारे सोल्जर्स मारे जाते हैं जो कि चाइना नंबर छुपा लेता है। वो बात अलग है, छुपा लिए हैं उसने नंबर, मतलब बीच में रिपोर्ट भी आती हैं, ऑस्ट्रेलियन रिपोर्ट आती है जहाँ पे वो बताती हैं कि हाँ बिल्कुल चाइना के बहुत सारे यहाँ पर लोग, बहुत सारे जो सोल्जर्स हैं वो मारे गए हैं। फिलहाल हमारे काफ़ी सारे जवान यहाँ पे शहीद होते हैं। तो इस पूरे के पूरे लड़ाई के अंदर में जो कि लद्दाख के गलवान वैली के अंदर होता है, तो उसी चीज़ को देखते हुए हुआ क्या है, गलवान वैली के अंदर 20 बेड आर्मी मेडिकल फैसिलिटी को यहाँ पे पहुँचाया गया, ठीक है ना। तो आप कह सकते हो कि पहली बार एक मेडिकल यूनिट को सेटअप किया गया है गलवान वैली के अंदर। अभी तक यहाँ पर मेडिकल यूनिट यहाँ पे नहीं था, अब मेडिकल यूनिट है जो कि लगातार ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाएगा। अगर कोई हमारा सोल्जर है, उनको गोली लगती है तो जो भी घाव है वो सारी चीज़ों का ट्रीटमेंट वगैरह वहाँ पे किया जाएगा। उतनी ऊंचाई पर पहले ये फैसिलिटीज़ नहीं थी, बट अब करंट टाइम पर ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवा दी गई हैं। साथ ही साथ में कुछ डॉक्टर्स वगैरह पहले थे, बट यहाँ पे अब उनके नंबरिंग बढ़ जाएंगी, ठीक है ना। अब ये जो फैसिलिटीज़ हैं वो और अच्छे से ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाएंगी, वो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। बाकी यहाँ पे वही 2020 के बाद से जो इंसिडेंस चालू रहा है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है। 15 जून की यहाँ पर तारीख थी जब ये पूरा का पूरा इंसिडेंट होता है, ठीक है। तो वो सारी बातें यहाँ पे मेंशन की गई हैं, ये आपको अलग से पढ़ने की इतनी ज़रूरत नहीं है। बस छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, यहाँ पे भी एक ही पॉइंट है। अब ये पॉइंट आने वाले टाइम पे बड़ा हो सकता है या फिर कोई भी ऑथर इसके ऊपर एडिटोरियल लिख सकता है, तो इसी वजह से आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। अब इसी पेज पर आपको एक और छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा। आपको पता होगा अमरनाथ के अंदर फ्लैश फ्लड आया है और क्लाउड बर्स्ट हुआ, यानी कि बादल फटा। तो उसके बाद हमने देखा जो सिचुएशन है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, काफ़ी सारे लोगों की जान भी जा चुकी है और साथ ही साथ में बहुत सारे लोग अभी मिसिंग भी हैं और दर्जनों जो टेंट्स हैं वो सब एक साथ बह गए इसी बाढ़ के अंदर में। तो ये सिचुएशन यहाँ पे अमरनाथ के अंदर देखने को मिली है। और इसके ऊपर जो हमारा सैटरडे वाला वीडियो आया था, उस वीडियो के अंदर मैंने स्टार्टिंग में एक छोटा सा वीडियो ऐड कर दिया था, वो अमरनाथ के क्लाउड बर्स्ट को लेकर था, ठीक है ना। आज भी स्टार्टिंग में छोटा सा वीडियो इसलिए ऐड किया क्योंकि उस दिन बहुत सारे कमेंट आए, सर हाँ वीडियो ऐड कर दिया करो, अच्छा लगता है, ठीक है, आपके जो चैनल है उसकी ग्रोथ बढ़ेगी। तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो मैंने ऐड कर दिया था। आज भी एक वीडियो मिला तो मैंने ऐड कर दिया था आर्टिकल से ही संबंधित। प्लस जो आर्टिकल डिस्कस किया, ऑब्वियस सी बात है यार, वो एक तरीके से व्यूअर्स को अट्रैक्ट करने के लिए भी होता है। आपको ही पता है कि यहाँ जो थंबनेल होते हैं वो व्यूअर्स को अट्रैक्ट करने के लिए भी होते हैं। बट कोई बात नहीं, आगे आते हैं। हमारे लिए कंटेंट मैटर करता है, डिस्कशन मैटर करता है।
देखो यहाँ पे होता क्या है, क्लाउड बर्स्ट होता है, फ्लैश फ्लड देखने को मिलता है, उसकी वजह से सिचुएशन बेकार है, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है अमरनाथ के अंदर में। अब इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या डिस्कस करने के लिए, बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज़ है क्लाउड बर्स्ट जो मैंने एक वर्ड आपके सामने यहाँ पे बोला है, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है करंट टाइम पे, क्योंकि क्लाउड बर्स्ट हमें हिमाचल के अंदर भी देखने को मिला। कल मैं आपको हिमाचल की एक वीडियो दिखाऊंगा शिमला की, वो वीडियो काफ़ी ट्रेंड कर रही थी कि लगभग दो तीन मंजिला घर था वो एक साथ गिर गया, किसकी वजह से? फ्लैश फ्लड की वजह से, क्लाउड बर्स्ट की वजह से। क्लाउड बर्स्ट क्या होता है? बादल फटना। अब बादल फटने का मतलब है एक भीषण बारिश आ जाना, बहुत तगड़ी बारिश आती है। एक तो होता है नॉर्मल रेनफॉल, है ना, कि मतलब हाँ नॉर्मल सी बारिश हो रही है, और एक होती है बारिश बहुत ही ज़्यादा तगड़ी कि एक घंटे के अंदर अंदर बाढ़ आ जाए, ये सिचुएशन। तो अगर हम लोग क्लाउड बर्स्ट की डेफिनेशन देखें तो क्लाउड बर्स्ट बेसिकली एक शॉर्ट ड्यूरेशन इंटेंस रेनफॉल की तौर पर आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर ये एक ऐसा फिनोमेना है जिसके अंदर आप कह सकते हो अनएक्सपेक्टेड बारिश होती है। लगभग बोला जाता है कि एक घंटे के अंदर अंदर लगभग हंड्रेड मिलीमीटर के आसपास आप देख पाओगे बारिश हो जाती है बीस से तीस स्क्वायर मीटर स्क्वायर किलोमीटर के अंदर। मतलब कि एक छोटा सा एरिया है, उस छोटे से एरिया के अंदर में लगभग एक घंटे के अंदर अंदर हंड्रेड मिलीमीटर पर आवर के हिसाब से बारिश हो रही है। एक घंटे के अंदर इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है, तो बेसिकली वो क्लाउड बर्स्ट की कैटेगरी के अंदर आता है। और अगर ऐसा कुछ हुआ है तो इससे क्या होगा, फ्लैश फ्लड आएगा। फ्लैश फ्लड मतलब बहुत खतरनाक बाढ़। एक होता है फ्लड और एक होता है फ्लैश फ्लड। जैसे एक होता है क्लाउड बर्स्ट और एक होता है नॉर्मल रेनफॉल, वैसे ही फ्लैश फ्लड और फ्लड। फिर उसके बाद में जब ऐसी फ्लैश फ्लड आती है, सब कुछ अपने साथ में बहा ले जाती है, तो लैंडस्लाइड्स देखने को मिलती हैं, मड फ्लोज होता है, तो इस प्रकार के सिनेरियो क्रिएट होते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको डेफिनेशन जो है अपने पास में लिख कर रखनी है, ये आपको मैं पीडीएफ के अंदर प्रोवाइड करवा दूंगा। आगे आते हैं अगले पर्टिकुलर टॉपिक पर। अब यहाँ पर दो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, इनको भी डिस्कस करेंगे। देखो आज ना आर्टिकल ऐसे हैं कि उनमें से इन्फॉर्मेशन नोट डाउन करने वाली नहीं है, नोट्स बनाने वाली इन्फॉर्मेशन नहीं है, वरना आप देखते होंगे कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन आती है जहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं ऐड करके प्रोवाइड करवाता हूँ, वो वाली इन्फॉर्मेशन ज़्यादा देखने को मिल नहीं रही है। कोई बात नहीं, जो भी है इंपॉर्टेंट है, डिस्कशन करते हुए चलेंगे, एक फ़्लो बना रहेगा। ये वाला आर्टिकल जो है ये बात ये करता है कि हमारी केंद्र सरकार ने अभी राज्य सरकार से बोला है कि भैया अपने किसानों को, अपने फार्मर्स को एंकरेज करो कि वो कल्टीवेशन को बढ़ाएं, यानी जो फसल लगाई हो रही है इसको और ज़्यादा बढ़ाया जाए, क्योंकि दुनिया भर में डिमांड भी बढ़ रही है अनाज की, तो अनाज को मतलब अनाज की जो खेती है उसको बढ़ा दी जाए। ऐसा यहाँ पर केंद्र सरकार ने बोला है राज्य सरकार से कि आप फार्मर्स को एंकरेज करो, फार्मर्स को यहाँ पर एंकरेज करो कि वो थोड़ी खेती को बढ़ाएं। अच्छा, इसके पीछे का कारण क्या है? कारण यह है कि अब की बार अगर हम लोग देखें तो जो खेती है वो थोड़ी सी कम हुई है, ऐसी हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। हालांकि ये बोला गया पिछले सप्ताह के कंपैरिजन में अब की बार थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलेगा, कुछ जो हमने अनाज वगैरह ग्रो किया है।
लेकिन पिछले साल से जब आप लोग कंपेयर करोगे तो इस साल हम लोग इतना कुछ ग्रो नहीं कर रहे हैं। पिछले साल के कंपैरिजन में अब की बार हम लोगों ने बहुत ही कम अनाज ग्रो किया है, तो उसके बीच का जो डिफरेंस है ना वो बहुत ही बड़ा है। या आप देखोगे जो डिफरेंस बताया गया है साल 2021 से, वो लगभग 22.7 लाख हेक्टेयर का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। जो दाल होती हैं, जो पल्सेस होती हैं, काले चने हो गए, उसके बाद येलो स्प्लिट पीजन पी हो गया, इन सब का जो कल्टीवेशन ये कम हुआ है। बाकी जो हरी मूंग दाल होती है इसका कल्टीवेशन बस बढ़ा है, ठीक है। कुछ और दालों का कल्टीवेशन बढ़ा है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर जो दाल हैं उसका कल्टीवेशन कम हुआ है पिछले साल के कंपैरिजन में, ऐसा यहाँ पे बताया गया इस रिपोर्ट के अंदर में। फिर यहाँ पे ये बोलते हैं कि देखो करंट टाइम पे दालों के साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जो हमारा धान है उसका कल्टीवेशन बहुत कम हो चुका है। और जब आप लोग स्टेट वाइज देखोगे तो छत्तीसगढ़ के अंदर एक बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है। छत्तीसगढ़ के अंदर कल्टीवेशन कम हुआ है, छत्तीसगढ़ के साथ साथ मध्य प्रदेश के अंदर कल्टीवेशन कम हुआ है, ठीक है ना। ऑयल सीड का कल्टीवेशन यहाँ पर कम हो चुका है। उसके साथ में जो ग्राउंड नट सोयाबीन होता है इसका थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन अदरवाइज़ जो मेजर ऑयल सीड है उसका कल्टीवेशन कम हुआ, ऐसा यहाँ पर बोला गया, ठीक है ना। फिर उसके बाद में इन्हीं चीज़ों को देखते हुए आप देखोगे बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि जो हमारे सस्ते सीरियल्स होते हैं, बाजरा, बाजरा वगैरह का कल्टीवेशन थोड़ा सा बढ़ा, किसका बढ़ा किसका कम हुआ वो चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। लेकिन इसी चीज़ को देखते हुए अगर हम लोग एक मेजर एक एट द लास्ट रिपोर्ट देखें तो इसका क्रक्स ये निकल कर आता है कि पिछले साल के कंपैरिजन में अब की बार की ग्रोथ एग्रीकल्चर सेक्टर में कम है। तो इसी चक्कर में हमारे केंद्र सरकार ने राज्य सरकार से बोला है कि भाई आप अपने किसानों को एंकरेज करो, दुनिया भर में यहाँ पर अनाज का जो डिमांड है वो बढ़ रहा है, ताकि वो लोग यहाँ पर फसल को ग्रो कर सकें। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये इस प्रकार से यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू एक स्टेटमेंट दिया गया है। आई होप आप लोगों ने यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल को भी अच्छे से समझ लिया है। इसके अंदर कोई भी अलग से इन्फॉर्मेशन इसे डिस्कस करने वाली नहीं थी। बाकी आप लोग मुझे एक छोटा सा डिफरेंस बता सकते हो, जैसे कि पहले भी मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा है, डेफिनेटली आपको याद होगा। अगर जिसने पहले भी आंसर नहीं दिया होगा तो वो आज भी आंसर नहीं दे पाएगा। क्वेश्चन सिंपल सा यहाँ पर यह है कि आपको बताना है difference between the rabi crop, kharif crop और जैद क्रॉप, इन तीनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। नीचे कमेंट सेक्शन में फटाफट लिख दो, जिसको भी पता है नीचे कमेंट सेक्शन में, जिसने पहले भी लिखा है, दो दिन पहले शायद पूछा था, दोबारा लिख देना, इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको लेकर क्वेश्चन बनते रहते हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। या अब यहाँ पर भी कुछ पॉइंट ऑफ व्यूज़ है जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखो दुनिया भर में पॉल्यूशन बहुत हो रहा है। अब पॉल्यूशन हो रहा है, उसके बाद में दुनिया भर ने क्या सोल्यूशन निकाला, भैया रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ जाओ, यानी कि जो आप लोग एनर्जी जनरेट कर रहे हो, आप सूर्य के माध्यम से एनर्जी का यूज़ करो, ठीक है, विंड एनर्जी का इस्तेमाल करो, सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करो, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ जाओ।
तो इसी चीज़ के ऊपर लोग फोकस कर रहे हैं। अब लोग रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ेंगे तो क्या होगा, फॉसिल फ्यूल्स को यूज़ करना कम कर देंगे। जो हमारा पेट्रोल वगैरह है, जो कच्चा तेल वगैरह है, इसका कंजम्पशन जो है वो कम हो जाएगा, इसका यूज़ जो कम हो जाएगा। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल में एक रिपोर्ट आती है, वो रिपोर्ट ये बोलती है कि भैया रिन्यूएबल एनर्जी का आप इस्तेमाल तो कर रहे हो, लेकिन रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करने से क्या होगा, आपका जो रेवेन्यू है, आपकी जो इनकम है वो रिड्यूस हो जाएगी, वो कम हो जाएगी, ऐसा यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर बोला गया। आप कहोगे ऐसा कैसे, तो इसको समझो। यहाँ पे रशिया, ब्राज़ील, चाइना ऐसे बड़े-बड़े देश देखने को मिलेंगे जो कि बहुत सारा पैसा कमाते हैं फॉसिल फ्यूल से। अब फॉसिल फ्यूल अगर हम लोग ख़रीदना बंद करेंगे तो हमें भी नुकसान है और इन कंट्रीज़ को भी नुकसान है। तो आप कहोगे हाँ इन कंट्रीज़ को तो नुकसान है, तेल ख़त्म हुआ तो डेफिनेटली इन कंट्रीज़ को नुकसान होगा। ये कंट्रीज़ काफ़ी तक डिपेंडेंट भी हैं, काफ़ी प्रोडक्शन भी करती हैं, तो इन कंट्रीज़ को नुकसान होगा। लेकिन इंडिया को कैसे नुकसान होगा, तो आप देखो इंडिया जो है करंट टाइम पर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का एक बहुत बड़ा इम्पोर्टर है। हम लोग बहुत सारा जो तेल है वो परचेज़ करते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को परचेज़ करते हैं। अब परचेज़ करते हैं तो उस पर दबा के टैक्स भी लगाया जाता है। सरकार पेट्रोल डीजल पर टैक्स बहुत लेती है, पता है। आप कह सकते हो जैसे सपोज़ करते हैं अगर सौ रुपये प्रति लीटर तेल है तो उस पर इंटरनेशनल लेवल पर वो पचास रुपये ख़रीदा जा रहा है, पचास रुपये यहाँ पर टैक्स में ले लिया जा रहा है। तो इतना ज़्यादा टैक्स यहाँ पे लिया जाता है, तो टैक्स वो ख़त्म हो जाएगा। टैक्स ख़त्म हो जाएगा मतलब कि सरकार का जो रेवेन्यू है वो यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा, रेवेन्यू जो है वो कम हो जाएगा। हालांकि इसको आप लोग दूसरे एस्पेक्ट से देखोगे तो हम लोग इंडिपेंडेंट भी बनेंगे, है ना, क्योंकि जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसका इस्तेमाल करेंगे, वहाँ से भी काफ़ी कुछ जनरेट होगा। बट ओवरऑल अगर आप लोग एक दूसरे कॉन्टेक्स्ट में देखते हो तो जो रेवेन्यू है वो भी यहाँ पर कम होता हुआ नजर आएगा। तो स्टडी ने यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन दी है कि भाई 2050 तक जो ओवरऑल फॉसिल फ्यूल का रेवेन्यू है ब्राज़ील के अंदर, रशिया के अंदर, इंडोनेशिया के अंदर में, इंडिया में, चाइना में, ये सब बहुत कम होने वाला है, ऐसा पे बोला गया। और इससे पेट्रोलियम के ऊपर जो मतलब पेट्रोल जो प्रोड्यूस करने वाली कंट्रीज़ हैं उनको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है। I hope आप लोगों ने यहाँ पर इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ लिया है, ठीक है ना। बाकी और ज़्यादा डिटेलिंग इन्फॉर्मेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है, इतनी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे याद रखना। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आप देखोगे दुनियादारी में क्या चल रहा है, तो वर्ल्ड पेज पर आप देखोगे तो कुछ भी खास नहीं है। श्रीलंका के बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो अगेन मैंने आपको बताया था कि वर्ल्ड पेज पर भी मेंशन है, प्लस आज एक छोटा सा एडिटोरियल भी है, तो उस एडिटोरियल पर भी छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन है उसको कवर कर लेंगे। फिलहाल जो मेजर पॉइंट्स हैं वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिए हैं, ताकि आप लोगों को जो बाकी सारे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे श्रीलंका से संबंधित उनको कवर करने की ज़रूरत ना पड़े। बाकी आप लोग देखोगे वर्ल्ड पेज पर कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है। रशिया यूक्रेन के डिस्प्यूट को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, ये रोज़ाना पढ़ने से आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला। अब फिलहाल हम लोग चलते हैं पेज नंबर 14 पर। वैसे तो बिजनेस पेज आता है यहाँ पर, यानी इकोनॉमी से संबंधित आर्टिकल्स आते हैं, लेकिन आज मंडे है। मंडे में आपको पता होगा The Hindu जो है वो इकोनॉमी के आर्टिकल्स पब्लिश नहीं करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इकोनॉमी के आर्टिकल्स एक भी आपको नहीं देखने को मिलेंगे। आप डायरेक्टली चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल डिस्कशन पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को।
तो मैं आपके साथ में आज आठ एडिटोरियल डिस्कस करने वाला हूँ। तो आपके कान खड़े हो गए, आठ एडिटोरियल तो आए भी नहीं होंगे, बिल्कुल सही बात है। तो The Hindu के भी सारे एडिटोरियल हैं, उसके बाद में इंडियन एक्सप्रेस के तीन एडिटोरियल हैं, प्लस डाउन टू अर्थ का एक एडिटोरियल है। तो आठ एडिटोरियल हैं जिसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अलग अलग न्यूज़पेपर से भी आर्टिकल्स को लिया गया है जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। सबसे पहला एडिटोरियल ये देखोगे आप, आठ नहीं आप सात कह सकते हो, कहोगे एक कम क्यों कर दिया, क्योंकि यही बिल्कुल सिमिलर आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस के अंदर है, बिल्कुल सिमिलर, एक परसेंट भी इन्फॉर्मेशन कम नहीं है, बिल्कुल सेम टू सेम। तो आपको मैं वहाँ से कवर करवाऊंगा इंडियन एक्सप्रेस से, तो अभी चलेंगे वहाँ से देखेंगे इसको। फिलहाल इन्फॉर्मेशन क्या है देखो, यहाँ पे एडिटोरियल को डिस्कस करने से पहले हमेशा की तरह हम लोग आज के मेंस के क्वेश्चन को लेते हैं। मेंस का क्वेश्चन क्या है, तो आज का मेंस का क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज भले ही The Hindu ने इकोनॉमी का पेज पब्लिश ना किया हो, लेकिन मेंस आंसर राइटिंग हम लोग आज इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से करने वाले हैं। बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, लगातार चर्चा में आपको पता होगा रिसेंट टाइम में हमने देखा जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं वो लगातार कम हो रहे हैं, भारत से पैसा निकाल रहे हैं। तो आपसे क्वेश्चन ये बनता है, what are F P Is, foreign portfolio investors कौन होते हैं, how are foreign portfolio investment different from the foreign direct investment. तो मतलब एक तो आपको एफ पी आई बताना है, फिर डायरेक्टली आपको F P I versus F D I के बीच में डिफरेंस लिख देना है। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के बीच में क्या डिफरेंस होता है ये आपको यहाँ पे लिखना है। अच्छा आंसर अच्छा सा लिखना। लिखने के बाद में कहाँ पे आपको सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, Deepak Yadav education mains answer writing type करना। जैसे आप लोग मेंस आंसर राइटिंग टाइप करते हो आपको मेंस वाला चैनल मिलेगा, वहाँ पे डेली बेसिस पर आपको ये क्वेश्चन प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। हज़ारों लोग जुड़ चुके हैं, सत्रह अठारह हज़ार लोग जुड़ चुके हैं जो कि डेली बेसिस पर आंसर्स को लिख रहे हैं, एक दूसरे के आंसर्स को रिव्यू कर रहे हैं। तो आप भी जाके लिखना और एक दूसरे के आंसर को रिव्यू करना बिल्कुल मत भूलना। क्यों? क्योंकि जब आप लोग रिव्यू करोगे आपकी थिंकिंग कैपेबिलिटी और ओपन होगी, एक दूसरे की आपको थॉट्स पढ़ने को मिलेंगे, तो और भी ज़्यादा आप लोग अच्छी तरीके से एक वाइडर पर्सपेक्टिव से सोच सकते हो, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं फिलहाल एडिटोरियल डिस्कशन को। सबसे पहला एडिटोरियल होता है काफ़ी ज़्यादा important, Twitter petition on section 69 A of the IT act. ज़बरदस्त है, पूरे आर्टिकल के अंदर section 69 of the IT act के बारे में समझा दिया गया, ट्विटर की क्या कंट्रोवर्सी हो रही है वो समझा दिया गया। अब ट्विटर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, यह हम सभी लोगों को पता है। रिसेंट डेज में क्या होता है, ट्विटर कर्नाटका हाई कोर्ट के अंदर चला जाता है, किसके खिलाफ में, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ में, हमारी केंद्र सरकार के अगेंस्ट में कर्नाटका हाई कोर्ट के अंदर पहुंचा। अच्छा सर, कर्नाटका हाई कोर्ट में पहुंच गया ट्विटर, ठीक है। क्यों? ट्विटर का कहना यह है कि अब देखो सर जो है, मतलब सिचुएशन जो है वो काफ़ी ख़राब हो चुकी है। ख़राब होने का मतलब यह है, आपको पता होगा कि हम लोग एक एक्ट लेकर आए थे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट। इसका जो सेक्शन 69 ए आपको देखने को मिलता है, या फिर IT act जो देखने को मिलता है, ये बात ये करता है कि जो भी यहाँ पे आप कह सकते हो कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह है जो गलत इन्फॉर्मेशन है, जो कि हमारी कंट्री के लिए काफ़ी बड़ा खतरा है, फ्रेंडली नेशंस कंट्री के मतलब हमारे देश के जो फ्रेंडली नेशन है किसी दूसरे देश के साथ में वो ख़राब कर सकते हैं, उस प्रकार की इन्फॉर्मेशन अगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आती है तो उसको हटाया जाएगा। और इसके लिए जो सरकार है वो एक नोटिस देती है ट्विटर को कि भाई ये अकाउंट हटाओ, ये अकाउंट हटाओ, ये कंटेंट हटाओ, ये वीडियो हटाओ, ये पोस्ट हटाओ। सरकार यहाँ पे ट्विटर से बोलती रहती है। तो ट्विटर यहाँ पे फाइनली अब हाई कोर्ट में चला गया, कर्नाटका हाई कोर्ट में कहने लगा कि देखो अब जो है ना पानी सर के ऊपर से निकल चुका है, अब बहुत ही ज़्यादा ऑर्डर आ रहे हैं, ब्लॉकिंग ऑर्डर्स आ रहे हैं कि ये चीज़ भी ब्लॉक कर दो, वो चीज़ भी ब्लॉक कर दो, और हम कैसे कर दें। ट्विटर का कहना यह है कि कुछ कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ के अकाउंट ब्लॉक करवा दिए जाते हैं, जहाँ पे अगर हम इसको ब्लॉक करें तो कहीं ना कहीं फ्रीडम ऑफ स्पीच का जो वायलेशन है वो भी देखने को मिल रहा है। अगर एक वॉलेटिव कंटेंट है तो ठीक है, उसको बैन कर दिया जाएगा, उसको हटा दिया जाएगा, लेकिन जो हद से ज़्यादा चीज़ें बढ़ रही हैं कि आपको ये भी हटाना है, ये भी हटाना है, ये भी हटाना है, बार बार जो ये इस प्रकार से चीज़ें हो रही हैं, उसके लिए यहाँ पे ट्विटर जो है वो कर्नाटका हाई कोर्ट में पहुँचा। चलो अब इसको थोड़ा सा डिटेल से देखते हैं। अभी मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एक छोटी सी फॉर्म में ओवरव्यू, एक छोटी सी स्टोरी बताई है इस पूरे के पूरे आर्टिकल की। तो आप देखोगे इंडियन एक्सप्रेस ने भी इस पर्टिकुलर आर्टिकल को डिटेल से कवर किया हुआ है, ठीक है ना, एक्सप्लेनर सेक्शन पर why Twitter has moved court against the government content blocking order, वही सिमिलर आर्टिकल आपको वहाँ पे भी देखने को मिलेगा। तो इंडियन एक्सप्रेस से कवर कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सिमिलर चीज़ें हैं। यहाँ पे आपको ये सारे जो नोट्स हैं वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा आपके पीडीएफ के अंदर में। चलो एक एक करके आप चीज़ों को समझते हैं। कॉन्टेक्स्ट क्या है, तो हमारा ministry of electronics and information technology, इन्होंने यहाँ पर एक ऑर्डर दिया सेक्शन 69 ए के अंडर में। ये सेक्शन 69 ए कौन से एक्ट का इस्तेमाल किया गया है? ये इस्तेमाल किया गया है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का। तो IT act 2000 का सेक्शन 69 ए का यूज़ करते हुए ट्विटर से जो पोस्ट वगैरह है वो हटवा दी जाती हैं। अब कौन सी पोस्ट हटवाई जाती है मैं आपको आगे बताऊंगा। अब ये पोस्ट वगैरह हटवाई जाती हैं, इससे क्या हुआ, ट्विटर यहाँ पे कर्नाटका हाई कोर्ट पहुँचा। ट्विटर ने कहा कि भाई देखो जो ब्लॉकिंग के ऑर्डर्स है वो बढ़ चुके हैं, अब यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट को, अकाउंट को ब्लॉक करवाने के ऑर्डर्स जो हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं, बहुत सारे ऑर्डर्स हमारे पास में आ रहे हैं। तो ट्विटर यहाँ पे कर्नाटका हाई कोर्ट के अंदर चला गया, ठीक है ना। ये तो हो गया कॉन्टेक्स्ट। करंट इशू क्या है? करंट इशू यहाँ पर यह है कि मिनिस्ट्री ने, देखो ऑब्वियस सी बात है, IT act जो लेकर आए थे, इस IT act के अंदर ये सारी चीज़ें ऑलरेडी मेंशनड है कि जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, चाहे वो ट्विटर हुआ, फेसबुक हुआ, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हुआ, उसके ऊपर जो कंटेंट है अगर वो थोड़ा वॉयलेटिव कंटेंट है तो उस कंटेंट को हटवाया जा सकता है हमारी सरकार के थ्रू। तो इसी के रिस्पॉन्स में हमने ये देखा कि ट्विटर ने साल 2021 से लगभग 80 अकाउंट्स और बहुत सारी ट्वीट्स को ब्लॉक करवा दिया है। तो ट्विटर से यहाँ पे आप कह सकते हो कि सरकार ने इतने सारे अकाउंट्स और सारी ट्वीट्स को ब्लॉक करवा दिया, उनको हटवा दिया। सरकार का कहना यह है कि वो जो ट्वीट्स है वो कहीं ना कहीं ख़तरनाक थे।
ठीक है ना, वो हमारी कंट्री के लिए बिल्कुल भी सही नहीं थे। लेकिन ट्विटर के अकॉर्डिंग बात करें कि इनमें से इन जो कंटेंट इन्होंने हटाया है, जो इन्होंने अकाउंट्स ब्लॉक करे हैं, उसमें से यहाँ पर कुछ ऑफिशियल अकाउंट थे पॉलिटिकल पार्टीज़ के, और उनको ब्लॉक करना मतलब राइट टू फ्री स्पीच को वॉयलेट करना, यानी पॉलिटिकल पार्टीज़ के अकाउंट्स ब्लॉक कर दिए हैं, उनके ऑफिशियल अकाउंट्स ब्लॉक कर दिए हैं। तो यहाँ पे उनको ब्लॉक करने का मतलब है कि आप लोग जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो एक फंडामेंटल राइट है, उसका वॉयलेशन कर रहे हो, ऐसा यहाँ पर ट्विटर ने बोला। और इस चीज़ को बोलते हुए ट्विटर कर्नाटका हाई कोर्ट पहुँच गया। तो सर ये तो हो गई इन्फॉर्मेशन। अब उसके पीछे का बैकग्राउंड जहाँ से आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है, मेंस के लिए आपको डेटा तैयार करना है, वो ये है कि IT act का सेक्शन 69 ए आखिरकार बोलता क्या है। देखो IT act का सेक्शन 69 ए ये यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर देता है कि ये दोनों ही सरकारें कुछ डायरेक्शंस इशू कर सकती हैं, और वो जो डायरेक्शंस हो सकती हैं वो बेसिकली किसी कंटेंट को हटाने के लिए हो सकती हैं, ठीक है ना। किसको, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो ये कंटेंट है उसको हटाने के लिए यहाँ पर इन्फॉर्मेशन या डायरेक्शन दी जा सकती है। तो आप कहोगे आखिरकार कंटेंट हटाने कंटेंट हटाने की बात कर रहे हैं, कौन सा कंटेंट हटाया जा सकता है? तो इस एक्ट के अंदर मेंशन्ड है, मान लो किसी ने कोई ऐसा कंटेंट पब्लिश कर दिया जो कि हमारी कंट्री की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी के अगेंस्ट में हो, ठीक है ना, या फिर हमारे देश के जो फ्रेंडली रिलेशन है दूसरे देश के साथ में वो ख़राब कर दे, या फिर पब्लिक ऑर्डर का आप कह सकते हो वॉयलेट करे, तो या फिर आप कह सकते हो यहाँ पर ये जो सिचुएशन है हमारे कंट्री के अंदर वो बिगाड़ दे, कम्युनिटी के बीच में यहाँ पर लड़ाई होने लगे, तो इस प्रकार का जो भी कंटेंट है उसको यहाँ पे हटाया जाएगा। और ये सारी बातें आपको इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर में देखने को मिल जाती हैं, ठीक है ना। अब आप कहोगे कि हटा सकते हैं, बिल्कुल हटा सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं, कर सकते हैं। अब ब्लॉक करने का जो भी प्रोसेस है वो आपको सेक्शन 69 ए के अंदर में देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। तो ये जो ग्राउंड्स मैंने आपको बताए, जो रीजंस बताएं कि जिसकी वजह से यहाँ पे अकाउंट्स को या फिर किसी भी पोस्ट को ब्लॉक किया जा सकता है, उसको हटाया जा सकता है, अगर ये सिचुएशन कोई क्रिएट हो रही है तो इसकी वजह से हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पावर आती है। सेंट्रल गवर्नमेंट किसी भी इंटरमीडिएरी को, यानी किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर से ये इन्फॉर्मेशन को हटा सकती है। अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है जो कि हमारे कंट्री को वॉलेट, हमारी कंट्री के सॉवरेनिटी के अगेंस्ट में हो, हमारे जो फ्रेंडली रिलेशन है किसी दूसरे देश के साथ में उसको ख़राब करे, तो बेसिकली उसको हटाया जा सकता है, ऐसा खुद यहाँ पे इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर मेंशन है। अब देखो इंटरमीडिएरीज के अंदर क्या क्या आता है। इंटरमीडिएरीज के अंदर सभी चीज़ आती हैं, चाहे वो टेलीकॉम सर्विस हो, नेटवर्क सर्विस हो, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हो गए, वेब होस्टिंग हो गई, ठीक है, ये सारे चीज़ हो गई, ऑनलाइन पेमेंट्स वगैरह हो गया, ये सब कुछ हो गया। अगर यहाँ पे कोई भी ऐसा कंटेंट वगैरह आता है, सर्कुलेट होता है, तो उसको रेगुलेट करने का फोकस किया जाएगा, उसको ब्लॉक करने की रिक्वेस्ट यहाँ पे सरकार कर सकती है।
ये यहाँ पर आपको IT act देखने को मिलेगा। बाकी एक और क्वेश्चन आएगा, क्या ऐसे ही और भी एक्ट्स हमारे पास में? बिल्कुल हैं। इंडिया के अंदर आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। इस ये इसके अंदर अमेंडमेंट लगातार चर्चा में रहा है, हमेशा अमेंड करते रहे। पिछले साल आपको इंटरमीडिएट टेक्नोलॉजी इंटरमीडिएट गाइडलाइंस लेकर आ गए थे पिछले साल, आपको पता होगा 2021 के अंदर में, तो वो भी आपको देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन यहाँ पर आपको ये देखने को मिलता है कि इस एक्ट के अंदर मेंशन कर रखा है कि जो ये ट्विटर है या फेसबुक है या यूट्यूब प्लेटफॉर्म है, ये जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इन लोगों को ये बात माननी होगी जो कि सरकार मेंशन कर रही है, ठीक है ना। अगर यहाँ पे कोई कंटेंट वॉयलेटिव है और सरकार यहाँ पर इनसे कहती है हटाने के लिए, तो इनको हटाना होगा। अगर ये नहीं हटाते हैं तो इन प्लेटफॉर्म्स के खिलाफ कार्रवाई चलेगी, इन प्लेटफॉर्म्स के जो भी अथॉरिटीज़ हैं उनके खिलाफ कार्रवाई चलेगी, ऐसा यहाँ पर इस एक्ट के अंदर मेंशन है। प्लस आपको पता होगा यहाँ पे पिछले साल का जो IT act लेकर आया गया था 2021 वाला, ये भी आपको पता होगा, उसके अंदर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है कि देखो ये जो ट्विटर है, ये फेसबुक है, इनको एक ग्रीवांस ऑफिसर रखना होगा। ग्रीवांस ऑफिसर मतलब यह है कि अगर आपको कोई कंप्लेंट है, आपको कोई यहाँ पे अब्यूज़ कर रहा है, तो आप कहाँ पे कंप्लेंट कर सकते हो, ग्रीवांस ऑफिसर के ऊपर कंप्लेंट कर सकते हो। ये ऑफिसर 24 घंटे के अंदर अंदर आपकी कंप्लेंट को रिजॉल्व करेगा, ठीक है। फिर उसका ट्विटर को एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर रखना होगा। चीफ कंप्लायंस ऑफिसर मतलब इंडिया के पास जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके हिसाब से सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं, वो सारी बातें भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती हैं। ओवरऑल इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को एक तरीके से कंट्रोल किया जाता है इस पर्टिकुलर एक्ट के माध्यम से, ये भी आप लोग यहाँ पर कह सकते हो। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। I hope आप लोगों ने इसको काफ़ी अच्छे से समझ लिया है। अच्छा, ऐसा क्यों किया जाता है? देखो, क्योंकि इंटरनेट का काफ़ी ज़्यादातर मिसयूज़ भी देखने को मिलता है, उस मिसयूज़ को रोकने के लिए भी यहाँ पर ये काम किया जाता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा क्यों ट्विटर यहाँ पे कर्नाटका हाई कोर्ट पहुँचा सरकार के इस कंटेंट ब्लॉकिंग ऑर्डर्स के अगेंस्ट में, क्योंकि ये कंटेंट ब्लॉकिंग के ऑर्डर्स लगातार बढ़ चुके थे। ट्विटर का कहना यह है कि सिचुएशन ऐसी हो चुकी थी कि हमें पॉलिटिकल पार्टीज़ के अकाउंट ब्लॉक करे गए, जिससे पता ही चलता है कि जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है वो भी यहाँ पे वायलेट होता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है ना। ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अब आते हैं अगले एडिटोरियल पर। अब देखो अगला एडिटोरियल भी जब हम लोग इंडियन एक्सप्रेस को कवर कर रहे हैं तो इसको भी यहीं से कवर कर लेते हैं। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। ये आर्टिकल बात करता है इंडिया ऑस्ट्रेलिया के रिलेशनशिप के बारे में, या फिर आप कह सकते हो एक्सप्लेनर सेक्शन में एक अच्छा आर्टिकल है। देखो करंट टाइम पे हो गया रहा ना, The Hindu अच्छे एडिटोरियल पब्लिश नहीं कर रहा है, और ऐसा नहीं है कि यहाँ पे एक आध दिन की बात है, ये पिछले चार पाँच महीने की बात है, लगातार आप लोग भी देख पा रहे हो। अभी मैं आपको लेकर चलूँगा वहाँ पे भी, जो अभी बाकी जो हमारे तीन एडिटोरियल है वो हमें The Hindu से डिस्कस करना है, वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगा। कुछ खास नहीं है, लेकिन इंडियन एक्सप्रेस ना दिन ब दिन बहुत इंपॉर्टेंट होता जा रहा है, बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स यहाँ पे पब्लिश कर रहा है। आपने देखा होगा ट्विटर वाला तो चलो सिमिलर था, वो हमने डिस्कस कर लिया। मैं आपके साथ में मतलब आप वैसे करते क्या हो, आपको अगर न्यूज़पेपर पढ़ना हो तो ऑब्वियसली आप डेढ़ घंटा तो इन्वेस्ट उसके अंदर करोगे, है ना, डेढ़ घंटा तो लगा दोगे। आपको वो टाइम मुझे देना है, इस वीडियो के ऊपर इन्वेस्ट करना है। डेफिनेटली मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ आपका कुछ भी नहीं छूटेगा। Mains as well as prelims के लिए आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर दूंगा, ठीक है ना। आपने देखा होगा प्रीलिम्स के अंदर आपकी बार बहुत सारे क्वेश्चन आए थे अपने वीडियो से, बिल्कुल प्रूफ के साथ मैंने आपको दिखाया है। ऐसे ही अब की बार भी रहने वाला है क्योंकि बहुत ज़्यादा डिटेलिंग से सारी इन्फॉर्मेशन लेकर चली जा रही है। आप लोग को करना क्या है, बस खाली यहाँ पर चीज़ों को बहुत अच्छे से फॉलो करते हुए चलना है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको मैं काफ़ी सारे आर्टिकल्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ, The Hindu के भी और इंडियन एक्सप्रेस के भी। ये आर्टिकल बात करता है क्रिटिकल मिनरल्स क्या होते हैं। अभी इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में रिसेंटली क्रिटिकल मिनरल्स को लेकर एक कोलेबोरेशन हुआ है, इस वजह से ये क्रिटिकल मिनरल्स काफ़ी चर्चा में है। तो एक एक करके डिस्कस करेंगे आखिरकार क्रिटिकल मिनरल्स क्या होते हैं, इससे यहाँ पर भारत को क्या फ़ायदा होगा, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया इंडिया के रिलेशनशिप कहाँ पर स्टैंड करते हैं। एक अच्छा आर्टिकल है जिसको आप लोग GS paper two international relation से रिलेट कर सकते हो। सर कॉन्टेक्स्ट क्या है, न्यूज़ क्या है? न्यूज़ यहाँ पर यह है कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया दोनों ने मिलकर डिसाइड किया है कि अपनी पार्टनरशिप को ये और ज़्यादा मजबूत करने वाले हैं। कौन से पर्टिकुलर फील्ड के अंदर? क्रिटिकल मिनरल्स की फील्ड के अंदर में। तो क्रिटिकल मिनरल अपने आप में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये जो मिनरल्स हैं ये ऑस्ट्रेलिया इंडिया को सप्लाई करेगा, इससे भारत को और भी बहुत सारा फ़ायदा होगा। और ऑस्ट्रेलिया ने कंफर्मेशन भी दे दिया है कि बिल्कुल हम लोग इस पर्टिकुलर क्रिटिकल मिनरल की कैटेगरी में साथ में मिलकर काम करेंगे। अब पहला क्वेश्चन यही आता है कि सर क्रिटिकल मिनरल होता क्या है? देखो क्रिटिकल मिनरल्स यहाँ पे कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। हमारे करंट टाइम पर नई नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ बढ़ रहे हैं, है ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल को तरफ बढ़ रहे हैं, सोलर पैनल्स की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं। और दुनिया भर में आने वाले टाइम पर इनकी चर्चा सबसे ज़्यादा होने वाली है। इनके अंदर किस चीज़ का इस्तेमाल हो रहा है? इनके अंदर इस्तेमाल हो रहा है बैटरीज़ का। बैटरी के अंदर क्या डल रहा है? बैटरी के अंदर डल रहा है लिथियम। लिथियम क्या है? लिथियम एक क्रिटिकल मिनरल है, यानी कि क्रिटिकल मिनरल वो मिनरल हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है करंट टाइम के लिए, और उनकी जो मतलब सप्लाई है वो भी बहुत कम है। हालांकि मिलते भी बहुत मुश्किल से हैं और ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा है। वो बेसिकली क्रिटिकल मिनरल है। एग्जाम्पल के तौर पर लिथियम देखना आपने। दूसरा एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल सिलिकॉन। सिलिकॉन क्या है? तो सिलिकॉन बेसिकली यहाँ पर एक सेमीकंडक्टर है। तो आप सेमीकंडक्टर के अंदर सिलिकॉन का इस्तेमाल करते हो, आपको पता है। अब सेमीकंडक्टर की जो सप्लाई है तो बहुत कम है, दुनिया भर में मुट्ठी भर कंट्रीज़ यहाँ पे सेमीकंडक्टर को बनाती हैं, लेकिन यूज़ करने वाली सभी लोग हैं, क्योंकि सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल छोटी से छोटी चीज़ के अंदर भी हो रहा है, चाहे आपका मोबाइल फ़ोन हो, लैपटॉप हो, हर चीज़ के अंदर सेमीकंडक्टर चिप्स लगी हुई हैं। तो आप कह सकते हो ये बेसिकली क्रिटिकल मिनरल्स की कैटेगरी के अंदर आते हैं। और ऑस्ट्रेलिया के पास में बहुत सारी क्रिटिकल मिनरल्स हैं जो कि भारत को मिल सकते हैं और भारत को इससे बहुत मदद मिल सकती है। तो क्रिटिकल मिनरल्स के कुछ एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि ग्रेफाइट हो गया, लिथियम हो गया, कोबाल्ट हो गया। इनका हम लोग इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल की बैटरीज को बनाते बनाने के लिए, ठीक है ना। या फिर आप सिलिकॉन देख सकते हो जिससे हम लोग कंप्यूटर चिप्स को बनाते हैं, सेमीकंडक्टर्स को बनाते हैं, सोलर पैनल्स के अंदर इसका इस्तेमाल होता है। तो ये सारे होते हैं हमारे क्रिटिकल मिनरल्स यानी इंपॉर्टेंट मिनरल्स।
अब इंडिया की जो क्रिटिकल मिनरल स्ट्रैटेजी है, इसने लगभग 49 मिनरल्स को आइडेंटिफाई किया है, यानी कि 49 ऐसे मिनरल्स हैं जो कि भारत के फ्यूचर इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। 49 मिनरल्स ऐसे हैं जो कि भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या 49 के 49 मिनरल्स भारत के पास में हैं? नहीं, इसमें से बहुत सारे मिनरल्स ऑस्ट्रेलिया के पास में हैं। इसी वजह से ऑस्ट्रेलिया के साथ में हम लोग यहाँ पे इस पर्टिकुलर मिनरल की फील्ड में पार्टनरशिप कर रहे हैं। I hope अब आप लोगों ने इसको काफ़ी अच्छे से समझा। अब आते हैं इसके इंपॉर्टेंस के बारे में। इसका इंपॉर्टेंस क्या है? देखो ये जो मिनरल्स है ना, इनका इस्तेमाल हर जगह पे हो रहा है। बैटरीज़ के अंदर बैटरी हर जगह पर डल रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर इस्तेमाल हो रहा है, green technology, solar panel, wind turbine, सभी के अंदर क्रिटिकल मिनरल्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। और आपसे आप एक क्वेश्चन बन जाए कि क्रिटिकल मिनरल का इस्तेमाल हम लोग कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज़ के अंदर करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है डिफेंस इंडस्ट्री होगी, एरोस्पेस, कम्युनिकेशन, डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर। क्रिटिकल मिनरल का इस्तेमाल हम लोग फाइटर जेट्स बनाने में भी करते हैं, ड्रोन्स के अंदर भी किया जाता है, रेडियो सेट्स के अंदर भी किया जाता है, दूसरे इक्विपमेंट्स के अंदर भी किया जाता है। ठीक है, अब क्वेश्चन यह है कि ये जो मिनरल्स हैं ये इतने इंपॉर्टेंट सोर्स बन गए, बिल्कुल इंपॉर्टेंट सोर्स बन गए, क्यों? उसके पीछे का रीज़न है, उसके पीछे का रीज़न है बहुत सारे देश जो है ना वो अभी क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं, पॉल्यूशन को कम करने की तरफ बढ़ रहे हैं, डिजिटल इकोनॉमी की तरफ बढ़ रहे हैं, क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं। यहाँ पर भी हमें सोलर पैनल्स की रिक्वायरमेंट है, उसके अंदर क्रिटिकल मिनरल चाहिए। डिजिटल इकोनॉमी की तरफ बढ़ रहे हैं, बहुत सारे डिजिटल इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, यहाँ पे भी क्रिटिकल मिनरल की ज़रूरत है, बैटरीज की ज़रूरत पड़ेगी। तो जो डिपेंडेंसी है हमारी वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। और आप कह सकते हो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है ना, इनका जो सप्लाई है वो बहुत कम है। बहुत सारे देश करंट टाइम पे ऐसे हैं इस क्रिटिकल मिनरल को लेकर दूसरे देश के ऊपर डिपेंडेंट है। एग्जाम्पल है भारत का। भारत सिलिकॉन प्रोड्यूस नहीं करता, सेमीकंडक्टर प्रोड्यूस नहीं करता। हम लोग बहुत सारे देश से सेमीकंडक्टर को मंगाते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि करंट टाइम पे हर एक चीज़ के अंदर सेमीकंडक्टर है, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर भी क्या पड़ रहा है, एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है कि भारत जो है बहुत सारे देशों के ऊपर डिपेंडेंट है इस पर्टिकुलर सेमीकंडक्टर को लेकर। तो इस वजह से क्रिटिकल मिनरल्स जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक पार्ट आपको देखने को मिलता है करंट टाइम पर। अब दूसरा क्या रीज़न है, दूसरी मतलब दूसरे किस कारण की वजह से इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, क्योंकि इनकी अवेलेबिलिटी बहुत कम है, डिमांड बहुत ज़्यादा है, चाहिए सबको लेकिन इसकी सप्लाई बहुत कम है, चाहिए सबको लेकिन बहुत कम कंट्रीज़ प्रोड्यूस कर रही हैं। एग्जाम्पल अगेन सेमीकंडक्टर का लेते हैं, सेमीकंडक्टर प्रोड्यूस करने वाली कुछ ही कंट्रीज़ हैं, ताइवान हो गया और कुछ यहाँ पे देश देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे चाहिए तो सबको, पूरे देश पूरे दुनिया भर में यहाँ पे सेमीकंडक्टर्स की रिक्वायरमेंट देख, देखने को मिलेगी।
तो अवेलेबिलिटी बहुत कम है, इसी वजह से भी क्रिटिकल मिनरल्स इतने इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तीसरा एक और बहुत बड़ा रीज़न, डिमांड लगातार बढ़ रही है, यानी अवेलेबिलिटी सप्लाई कम है, डिमांड बहुत ज़्यादा है। यूनाइटेड स्टेट की सरकार की अगर हम लोग बात करें तो इन्होंने यहाँ पर पूरी तरह से क्लीन एनर्जी इकोनॉमी की तरफ बढ़ चुके हैं। इनकी डिमांड क्रिटिकल मिनरल्स को लेकर लगातार इंक्रीज़ हो रही है। आने वाले कुछ सालों के अंदर यहाँ पे देखोगे क्रिटिकल मिनरल्स की डिमांड और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। इसी वजह से अमेरिका ने एक स्टेप उठाया है कि हम लोग अपने कंट्री के अंदर भी यहाँ पे माइनिंग वगैरह करेंगे, कुछ यहाँ पर मिनरल्स वगैरह की खोज वगैरह करेंगे, वो भी हम लोग देख पा रहे हैं कि अमेरिका के अंदर चल रहा है, ठीक है ना। तो फिलहाल तो आप देख पाओगे अमेरिका भी काफ़ी हद तक डिपेंडेंट है काफ़ी सारे क्रिटिकल मिनरल्स को लेकर। आगे आते हैं फिर, अब सर हमने ये सारी चीज़ समझ ली हैं, लेकिन ये बताओ इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की जो पार्टनरशिप है ये आगे बढ़ती है तो इससे इम्पोर्टेंस क्या होगा भारत को? तो आप देखोगे इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। सबसे पहली बात, ऑस्ट्रेलिया जो है यहाँ पे मदद कर सकता है भारत की इन सारे मिनरल्स को प्रोवाइड करवाने में। तो कुछ क्रिटिकल मिनरल्स हैं जो कि सोलर पैनल्स, बैटरी और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं। इनकी डिमांड भारत के अंदर बहुत है, लेकिन भारत के अंदर प्रोड्यूस नहीं हो पाते। तो ये सारे क्रिटिकल मिनरल्स हमें ऑस्ट्रेलिया प्रोवाइड करवा सकता है, तो इससे यहाँ पे भारत को इस प्रकार से फ़ायदा मिलेगा। उसके साथ में आप देखोगे एक चीज़ और मेंशन की जाती है, यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा कि मिनरल्स के अंदर हम लोग यहाँ पे जब ट्रेड करेंगे तो दोनों कंट्रीज़ का जो व्यापार है वो काफ़ी बढ़ जाएगा। क्लीन एनर्जी की तरफ जो हमारा गोल है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पे फोकस कर रहे हैं कि एक हम लोग ऐसा मतलब आगे बढ़ें कि जो भी यहाँ पे पॉल्यूशन हो रहा है उसको कम किया जाए। ऑब्वियस ही बात है, जो भी बिजली बन रही है वो भी कोयला जला के बन रही है तो उसको कम किया जाएगा। अभी ट्रांसपोर्टेशन से बहुत सारा पॉल्यूशन हो रहा है, उसको कम किया जाएगा। कैसे कम किया जाएगा? बिजली की जगह हम लोग सोलर पैनल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जो हमारी गाड़ियाँ हैं, जो व्हीकल है, उनकी जगह इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे यहाँ पर क्या हुआ, क्लीन एनर्जी की तरफ हम लोग बढ़ पाएंगे, ठीक है ना। तो ये सारे फ़ायदे आपको देखने को मिलते हैं। तो ये जो पाथ है ये हमारा अचीव हो पाएगा किसकी मदद से? इंडिया की मदद, सॉरी सॉरी ऑस्ट्रेलिया की मदद से। तो ये आपको देखने को मिलेगा। बाकी अब हम लोग कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स को कवर कर लेते हैं, जैसे कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया के जो ट्रेड रिलेशंस है वो यहाँ पर किस प्रकार से देखने को मिलेंगे। सबसे पहली बात देखो, दोनों ही कंट्रीज़ अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पार्टनर हैं। इंडिया ऑस्ट्रेलिया का जो बायलैटरल ट्रेड है दोनों देशों का, वो लगभग आपको 2021 के अंदर 27.5 बिलियन यूएस डॉलर्स का देखने को मिल जाता है। जहाँ पे हमने देखा कि भारत ने ऑस्ट्रेलिया का जो मतलब ऑस्ट्रेलिया को जो हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं उसके अंदर एक बहुत बड़ी ग्रोथ देखने को मिली है। इंडिया का जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है टुवर्ड्स द ऑस्ट्रेलिया वो लगभग 135% से ग्रो हुआ है, ऐसा बताया गया। ये डेटा है साल 2019, 20 और 21 के बीच का।
तो भारत का एक्सपोर्ट जो है ऑस्ट्रेलिया के प्रति बढ़ चुका है और एक्सपोर्ट के साथ साथ हम लोग देखेंगे तो इम्पोर्ट भी बढ़ चुका है। हम लोग इम्पोर्ट भी बहुत कुछ कर रहे हैं। एक्सपोर्ट तो हम लोग क्या करते हैं, फिनिश प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करते हैं और हम लोग ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट क्या करते हैं, रॉ मटेरियल्स को, मिनरल्स को और इंटरमीडिएट गुड्स को हम लोग इंपोर्ट करते हैं। ठीक है, अब उसके बाद कुछ और चीज़ें आती हैं। इंडिया ऑस्ट्रेलिया दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव के मामले में। यहाँ पे आप देखोगे कि इसमें सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव में तीन देश देखने को मिलेंगे, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान। इन तीनों का फोकस यह है कि भाई सप्लाई मतलब किसी प्रोडक्ट की जो सप्लाई है किसी एक देश में ना रहे, यहाँ पे इस ये जो है चीज़ें बटी रहें। तो सप्लाई चेन के मामले में तीनों कंट्रीज मिलकर काम कर रहे हैं इस पूरे के पूरे इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर में। साथ ही साथ में आप कह सकते हो कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया दोनों क्वाड के मेंबर्स भी हैं, तो यहाँ पर भी जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाती है। क्वाड के अंदर चार देश हैं, इंडिया, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान। तो इसमें यहाँ पे इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों देखने को मिलेंगे, तो यहाँ से भी जो कोऑपरेशन है दोनों देशों के बीच वो काफ़ी बढ़ जाता है। बाकी यहाँ पर दुनिया भर की कंट्रीज़ क्या क्या कर रही हैं इस क्रिटिकल मिनरल्स के मामले में, क्योंकि दुनिया भर के अंदर इसकी काफ़ी बड़ी कमी देखने को मिलती है। तो दुनिया भर की कंट्रीज़ की बात करें तो आती है बात यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। तो साल 2021 में यूएस ने खुद एक ऑर्डर दिया है। ऑर्डर ये दिया कि भाई हम अपने देश के अंदर लगातार क्या करेंगे, डोमेस्टिक माइनिंग करेंगे, खुदाई करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे, प्रोसेस करेंगे क्रिटिकल मिनरल्स को और मटेरियल्स को, क्योंकि ये दो देश है ये भी काफ़ी डिपेंडेंट है, तो इसको भी यहाँ पे ज़रूरत है कि अपने देश के अंदर इसको निकाला जा सके। इंडिया क्या कर रहा है, तो इंडिया भी बहुत कुछ कर रहा है। भारत ने यहाँ पर एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को स्टैंड कर दिया जिसका नाम है खनिज खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड। आपको ये कंपनी देखने को मिलेगी, एक जॉइंट वेंचर है, सॉरी यहाँ पर मैंने प्राइवेट लिमिटेड बोल दिया है, एक जॉइंट वेंचर है तीन पब्लिक सेक्टर कंपनीज़ का, ठीक है ना। इसका भी फोकस क्या है कि मिनरल्स को निकाला जाए भारत के अंदर में। तो अभी करंट टाइम पे आपको पता होगा लिथियम के रिजर्व्स कुछ पाए गए हैं कर्नाटका के सदर्न रीजन के अंदर, तो वहाँ पे भी आप कह सकते हो खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड का एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिलेगा। बाकी ऑस्ट्रेलिया और इंडिया तो मिलकर काम कर ही रहे हैं, इन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन कर रखा है। बाकी यूके भी कुछ इसी प्रकार से काम कर रहा है। यूके ने भी अपने यहाँ पर कुछ नई क्रिटिकल मिनरल इंटेलिजेंस सेंटर को वगैरह को एस्टेब्लिश किया है, जहाँ पे लोग अपने कंट्री के अंदर क्रिटिकल मिनरल्स को निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो I hope आपने समझ लिया है क्रिटिकल मिनरल्स कितना इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुका है। ऐसे आपसे यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है प्रीलिम्स के अंदर एज वेल एज मेंस के अंदर भी। आगे आते हैं अगले पर्टिकुलर एडिटोरियल की तरफ। अभी हम लोग इंडियन एक्सप्रेस पर हैं, तो हम लोग, मैंने सोचा अब यार इधर उधर इधर उधर करेंगे, The Hindu पर जाएंगे फिर इंडियन एक्सप्रेस पर आएंगे, तो इधर उधर करने से अच्छा है पहले यहीं वाले आर्टिकल कवर कर लेते हैं। तीसरा एडिटोरियल भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, एक्सप्लेन सेक्शन का आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ज़बरदस्त है। इस आर्टिकल को आप साइंस एंड टेक से प्लस ज्योग्राफी से रिलेट कर सकते हो। रिसेंट टाइम पे हमने ये देखा अमेरिका के अंदर जो आसमान है वो हरा कलर का हो गया।
स्काई जो है वो ग्रीन कलर का आपको देखने को मिला है। तो ये बेसिकली जो हरा कलर का आसमान हुआ है उसके पीछे का रीज़न है डेरेको स्टॉर्म। तो डेरेको स्टॉर्म क्या होता है इसको हम लोग समझेंगे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके ज्योग्राफी का, कुछ नया सा कॉन्सेप्ट है चर्चा में, हालांकि यहाँ पे चर्चा में रहता है वैसे तो, लेकिन कुछ नया सा है तो आपको यहाँ पर इसके बारे में पता होना चाहिए। आओ कवर करते हैं डेरोको स्टॉर्म के बारे में। तो यूएस से कुछ स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे। यूएस बेसिकली आप कह सकते हो अलग अलग स्टेट से मिलकर बना हुआ है। तो यूएस के अंदर आपको टोटल पचास राज्य देखने को मिल जाते हैं, पचास स्टेट्स से मिलकर बना हुआ है, ठीक है, ऐसा कह सकते हो। तो यूएस के कुछ स्टेट्स के अंदर हमने देखा ये डेरोको स्टॉर्म आया, और इस डेरोको स्टॉर्म से क्या होता है, जो आसमान है वो हरा कलर का हो जाता है और बहुत तेज़ी से आंधी चलती है, आसमान पूरा हरा कलर का हो जाता है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो ये ज़्यादातर होता रहता है, लेकिन ज़्यादातर कहाँ पे देखने को मिलता है, अमेरिका के सेंट्रल और ईस्टर्न पार्ट्स के अंदर ज़्यादातर देखने को मिलता है। इसको लेकर वैसे मैंने एक थंबनेल तैयार किया था, लेकिन वो थंबनेल फिर मैंने लगाया नहीं, ठीक है ना। आप लोग एक बार सर्च कर सकते हो डेरोको को, आपको यहाँ पे हरा कलर का जो है वो पूरा का पूरा आसमान मिल जाएगा, ठीक है ना, डेरोको को जब देखोगे तो। तो होता हुआ क्या, यहाँ पे बोला गया अमेरिका के सेंट्रल और ईस्टर्न पार्ट्स के अंदर ये डेरोको स्टॉर्म देखने को मिलता है। साल 2009 के अंदर ये जो सुपर डेरोको है ये सबसे खतरनाक रहा था जो कि ऑब्जर्व किया गया था। जो सुपर डेरोको ये आंधी आई थी, ये जो स्टॉर्म आया था, इसमें जो हवा की स्पीड थी लगभग 170 किलोमीटर पर आवर के आसपास की थी। तो अपना आप में खतरनाक था 2009 वाला ये डेरोको, जिसको सुपर डेरोको के नाम से जाना जाता है। फिर ये केवल अमेरिका में ही नहीं, आपको साल 2010 के अंदर रशिया में भी देखने को मिला था, उसके बाद में जर्मनी, फिनलैंड में देखने को मिला, बुल्गारिया, पोलैंड के अंदर भी देखने को मिला। तो ये डेरोको काफ़ी सारी कंट्रीज़ के अंदर देखने को मिलता है। क्वेश्चन ये है कि सर डेरोको होता क्या है? डेरोको बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो एक वाइड स्प्रेड, एक फैला हुआ एक तूफान है, एक विंड स्टॉर्म है, ठीक है ना। अब होता क्या यहाँ पर ये सीधा सीधा मूव करता है एक स्ट्रेट लाइन में, स्ट्रेट लाइन में ये मूव करता हुआ जाता है और आसपास वाली चीज़ों को तबाह करते हुए जाता है। तो स्ट्रेट लाइन स्टॉर्म है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आप कहोगे स्ट्रेट लाइन मतलब सीधा सीधा जाता है, ठीक है, हाँ बिल्कुल। अब बहुत सारे आपको देखने को मिलते हैं जो स्टॉर्म होते हैं उसके अंदर एक रोटेशन होता है। टॉर्नेडो आपने देखा होगा, टॉर्नेडो इस प्रकार से गोल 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 घूमता रहता है, है ना। लेकिन यहाँ पर ये जो डेरोको है ये गोल गोल नहीं घूमता, ये बिल्कुल बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में आपको ये देखने को मिलेगा। और ये डेरोको जो है ये हंड्रेड्स ऑफ माइल्स तक ट्रैवल कर सकता है, एक बहुत बड़ा एरिया ट्रैवल कर सकता है। और ये एक वार्म वेदर फेनोमेना है, यानी गर्मी के टाइम पे आपको देखने को मिलेगा। आपसे क्वेश्चन बन सकता है प्रीलिम्स के अंदर में। तो वार्म वेदर फेनोमेना है, ये जनरली आपको जून और जुलाई के बीच में देखने को मिलता है और इसका जो अकरेंस है वो बहुत ही रेयर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर आपको टॉर्नेडो, हरिकेन्स तो ये नॉर्मल देखने को मिलते रहते हैं, साइक्लोन्स नॉर्मल देखने को मिलते रहते हैं, लेकिन यहाँ पे जो डेरोको है ये बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलता है, कभी-कभी देखने को मिलता है, इस वजह से ये इंपॉर्टेंट है। बाकी डेरोको के भी अलग-अलग प्रकार होते हैं, एक होता है प्रोग्रेसिव और एक होता है सीरियल। प्रोग्रेसिव डेरोको की जब हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली यहाँ पर एक शॉर्ट लाइन थंडर स्टॉर्म होता है।
यानी कि आप कह सकते हो ये hundreds of millions, hundreds of miles दूर तक जाता तो है, लेकिन इसका जो पाथ रहता है वो थोड़ा पतला सा रहता है, नैरो पाथ में जाता है। जबकि सीरियल जो डेरोको होता है वो यहाँ पर थोड़ा सा वाइडर पाथ में जाता है, इसका एरिया ये थोड़े से बड़े एरिया में तबाही मचाता हुआ जाता है, वो आपको सीरियल देखने को मिलेगा। बाकी हाइब्रिड क्या होता है, हाइब्रिड वाले डेरोको के अंदर प्रोग्रेसिव और सीरियल डेरोको के दोनों के फीचर देखने को मिलते हैं। तो हाइब्रिड मतलब दोनों का मिक्सचर, ठीक है ना। अब क्वेश्चन ये है कि सर आपने बोला था कि आसमान यहाँ पे हरा हो जाता है, तो ऐसी क्या चीज़ है कि यहाँ पे स्काई को हरा कर देती है इस डेरोको के अंदर। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन उठता है, what makes sky green amid derecho. देखो होता क्या है, जब ये थंडर स्टॉर्म कितना खतरनाक होता है, इसकी वजह से आसमान जो है हरा हरा हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ये लाइट है वो इंटरेक्ट करती है। कैसे? देखो यहाँ पे बोला जाता है जो ये ब्लू लाइट आपको देखने को मिलती है, जो ब्लू वेवलेंथ देखने को मिलती है, वो ब्लू वेवलेंथ क्या करती है, वो मिक्स होती है येलो लाइट के साथ में। तो ध्यान रखना जो ये ब्लू वेवलेंथ है ये मिक्स होती है येलो लाइट के साथ में। और अगर आप लोग ब्लू और येलो को, यानी सन की लाइट में आप कह सकते हो ब्लू और येलो को अगर आप लोग मिक्स कर दो तो वो ग्रीन कलर बनता है। तो ब्लू कलर कंबाइन होता है किसके साथ में, रेड और येलो के साथ में दोपहर के समय पर, या फिर आप कह सकते हो जो सन, आप कह सकते हो जो एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है उसके साथ में जो कलर है उसके साथ में ये ब्लू कलर मिलता है और मिलने के बाद में जो ग्रीन कलर है वो बन जाता है, ठीक है ना। इस वजह से यहाँ पर ये ग्रीन कलर का आपको स्काई देखने को मिलता है। यार मैं पिक्चर लेकर आया था, उसके बाद में दिखाना भूल गया, मैंने सोचा पिक्चर नहीं लेकर आया हूँ, चलो कोई बात नहीं। यह पिक्चर है, ये आप देखोगे ये यहाँ पर सीन है यूएस का, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हरा कलर का ये स्काई देखने को मिला। बाकी यहाँ पे डेरेको क्या है ये हम लोगों ने ऑलरेडी समझ लिया है। उसके बाद में ये देखो सर, अगर यहाँ पे ब्लू और येलो को मिलाते हैं तो यहाँ पे हमारे पास में ग्रीन कलर मिलता है। तो वह क्या ब्लू लाइट जो है मिलती है हमारे सन की लाइट से, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको एक ग्रीन कलर का आपको स्काई जो है वो देखने को मिलता है। तो ये आपको डेरेको के बारे में चर्चा मतलब अच्छे से कर दी गई है। ये हो गया सर। उसके बाद में एक और पर्टिकुलर, एक और इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आता है। आपने बहुत सारे यूपीएससी टॉपर्स के थ्रू सुना होगा, बहुत सारे अखबार के बारे में रिकमेंड करते हैं, The Hindu, इंडियन एक्सप्रेस, ये टॉप पर रहता है ऑलरेडी, ठीक है ना, ये तो आपको पता है। उसके साथ एक अखबार के बारे में काफ़ी चर्चा और होती है, वो होती है लाइव मिंट। लाइव मिंट को ही पढ़ लिया करो, लाइव मिंट के अंदर डिफेंस वाले जो आर्टिकल है वो अच्छे आते हैं। बहुत जगह पर इंटरव्यू में आपने देखा होगा कि लाइव मिंट के अंदर डिफेंस आर्टिकल अच्छे आते हैं। तो यहाँ पे एक आर्टिकल पब्लिश होता है आज लाइव मिंट के अंदर डिफेंस को लेकर ही, है ना। तो एक अच्छा आर्टिकल है, काफ़ी सारी डिटेलिंग्स यहाँ पे मिली है डिफेंस को लेकर, तो आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। बाकी आपको पता होना चाहिए, अगर हम लोग थोड़ा स्ट्रेटजी वाइज चलें, यानी कि एक थोड़ा सा हम लोग दिमाग चला के चलें, तो होता क्या है कि बाकी सारे जैसे आप लोग शॉर्ट आर्टिकल्स देखते हैं, जैसे कि इंटरनेशनल रिलेशन हो गया, ठीक है, या फिर इकोनॉमी के आर्टिकल्स हो गए, economy articles, business article Indian Express के अंदर बहुत अच्छे आते हैं।
The Hindu के कंपैरिजन बहुत अच्छा आता है, हालांकि रोज़ाना नहीं देखने को मिलते हैं, चाहे आप लोग रोज़ाना अगर न्यूज़पेपर देखोगे तो इंडियन एक्सप्रेस के अंदर भी रोज़ाना आर्टिकल नहीं मिलते हैं, लेकिन The Hindu के कंपैरिजन में इंडियन एक्सप्रेस में अच्छे इकोनॉमिक आर्टिकल्स आ रहे हैं, ठीक है ना। तो हम लोग आर्टिकल्स इकोनॉमी का वहाँ से कवर कर लिया करेंगे, The Hindu के भी कवर। पहले The Hindu आपको मैं पूरा कंप्लीट कवर करवा दिया करूँगा, The Hindu को तो कंप्लीट कवर करेंगे, उसके बाद बाकी सारे आर्टिकल्स हम लोग कवर करेंगे जो कि अलग से हम लोग अपने करंट अफेयर के वीडियो के अंदर कवर किया करते थे। तो एक लाइव मिंट का आर्टिकल है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, क्या चर्चा की गई है सर, इसको डिस्कस करते हैं। इंडिया का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो लगभग तेरह हज़ार करोड़ रुपए क्रॉस कर चुका है और यूएस हमारा सबसे बड़ा इंपोर्टर रहा है। यूएस ने काफ़ी सारे डिफेंस जो इक्विपमेंट्स वो भारत से परचेज़ किए हैं। तो ये आर्टिकल यहाँ पे लाइव मिंट के अंदर पब्लिश होता है, जो कि बहुत ही शानदार पब्लिश होता है। बहुत सारा डेटा मुझे मिला है, वो डेटा आपके साथ मैं शेयर करूँगा। कॉन्टेक्स्ट क्या है, न्यूज़ क्या है, तो न्यूज़ आप लोगों ने यहाँ पे समझ लिया कि तेरह हज़ार करोड़ रुपए क्रॉस हो चुका है डिफेंस एक्सपोर्ट के मामले में। यूएस एक मेजर बायर रहा है, ये भी डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पे जो भी पैसा कमाया गया उसमें आप देखोगे जो प्राइवेट सेक्टर है उन्होंने सत्तर परसेंट के आसपास का उनका एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिलेगा। सत्तर परसेंट का एक्सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा, बाकी जो बचा कुचा पब्लिक सेक्टर के पास में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। क्योंकि अभी आपको पता है डिफेंस सेक्टर जो हमारी डिफेंस बॉडीज़ हैं वो प्राइवेट सेक्टर में टूट चुकी हैं, काफ़ी सारी बॉडीज़ बन चुकी है, तो प्राइवेट सेक्टर का एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिला है, ऐसा यहाँ पे बोला गया, ठीक है। आगे आते हैं, यहाँ पे बोला गया कि हम लोगों ने बिल्कुल एक्सपोर्ट तो बहुत ज़्यादा किया है, इम्पोर्ट भी हम लोगों ने किया है, डेफिनेटली यूएस वगैरह से काफ़ी सारे जो डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं वो इम्पोर्ट भी किए हैं। लेकिन ये जो डेटा है ये आपको नोट डाउन करने के लिए काफ़ी हद तक यहाँ पे मतलब कहूँगा मैं कि नोट डाउन कर सकते हो आप लोग, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। क्या चर्चा करती है, करी जाती है यहाँ पर, what steps have taken recently to boost defence exports. Defence exports को बूस्ट करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं। नंबर वन पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट जनवरी 2022 की बात है, यानी कि इसी साल की बात है। जनवरी 2022 में भारत ने एक डील साइन करी है, 374.96 मिलियन डॉलर्स की डील है, हमने फिलीपींस के साथ में साइन करी है। अब यहाँ पे जो डील साइन करी है इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, फिलीपींस को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो फिलीपींस को ये मिसाइल पसंद आई, वो यहाँ पे परचेज कर रहा है। उसके साथ में आप कह सकते हो कि भारत ने लगभग आप कह सकते हो कि रिसेंट टाइम पे क्या किया, 310 अलग-अलग जो वेपन्स हैं उनके ऊपर बैन लगा दिया है। मतलब एक टाइम ऐसा था कि भारत बहुत सारे डिफेंस हथियारों को परचेज़ किया करता था, हम लोग बहुत सारे हथियारों को परचेज़ किया करते थे अलग-अलग देशों से। तो हमने स्टार्ट ये कर दिया कि हम इसके ऊपर बैन लगाना कर, बैन लगा रहे हैं आजकल, है ना। बहुत सारे जो हथियार हम लोग परचेज़ करते हैं उनके ऊपर बैन लगाना शुरू कर दिया है हम लोगों ने। तो 310 अलग-अलग डिफरेंट वेपन्स के ऊपर हम लोगों ने बैन लगाया।
और ये जो बैन लगाया गया है, आप कह सकते हो ये क्यों लगाया गया, ताकि हम लोग इन सामान को अपने देश के अंदर खुद बना सकें। और अगर हम लोग खुद बनाएंगे तो इससे क्या होगा, हमारे कंट्री के अंदर भी ग्रोथ होगी, साथ ही साथ में हम लोग इसको एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे अलग-अलग देशों के अंदर में। तो ये जो वेपन्स और प्लेटफॉर्म्स आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, ठीक है ना, ये सब चीज़ें हम अपने देश के अंदर बनाना स्टार्ट करेंगे, जिसके ऊपर भी हम लोगों ने बैन लगाया है। अब एट the last एक और बहुत मेजर पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं, इसको भी नोट डाउन कर सकते हो। What is the status of India's defence export? India का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है उसका स्टेटस आपको क्या देखने को मिलेगा करंट टाइम पे। देखो, डिफेंस एक्सपोर्ट भारत सरकार का एक इंपॉर्टेंट पिलर है सेल्फ सफिशिएंसी को अचीव करने के लिए। हम लोग अभी आत्मनिर्भर की तरफ बढ़ रहे हैं, अपने कंट्री के अंदर, अपने कंट्री की तरफ खुद अपने ऊपर डिपेंडेंट होना चाहते हैं, सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे डिफेंस प्रोडक्शन के अंदर एक कदम जो उठाया गया है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भारत को सेल्फ सफिशिएंट बनाने के लिए डिफेंस एक्सपोर्ट जो है ये काफ़ी हद तक मदद करेगा। प्लस आप कह सकते हो कि लगभग 30 से ज़्यादा जो भारत की डिफेंस कंपनीज़ हैं उन्होंने अलग-अलग हथियार एक्सपोर्ट किए हैं अलग-अलग देशों को, जैसे Italy, Maldives, Sri Lanka, Russia, France, Nepal, Mauritius, Sri Lanka, Egypt, उसके बाद UAE, Bhutan, Ethiopia, Saudi Arabia, Philippines, Poland, Spain और चिली। इन सारे ही देशों को हम लोगों ने अलग-अलग डिफेंस इक्विपमेंट्स जो है परचेस की, सॉरी एक्सपोर्ट किए हैं, बेचे हैं, ठीक है ना। फिर उसके बाद में एक्सपोर्ट्स की बात करें तो एक्सपोर्ट हम लोगों ने क्या क्या किया, तो एक्सपोर्ट में हम लोगों ने यहाँ पर आप देखोगे इंजीनियरिंग मैकेनिकल इक्विपमेंट हो गए, ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स हो गए, उसके साथ में आपको एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर्स देखने को मिलेंगे, एवोनिक सूट्स हो गए, रेडियो सिस्टम, रडार सिस्टम, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने एक्सपोर्ट करी हैं। इंडिया का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है देखो अभी लगातार बढ़ चुका है, ये तो हमने देखा, लेकिन जैसा हमारा एक्सपेक्टेशन था वैसा अभी भी नहीं हुआ। हमारी एक्सपेक्टेड लाइंस तक अभी भी वो नहीं पहुंचा है। जब आप लोग सिपरी की रिपोर्ट देखते हो, that is Stockholm International Peace Research Institute, तो इसने यहाँ पर इंडिया की रैंक रखी है 23 नंबर पर in the list of major arms exporter. तो साल 2015 से लेकर 2019 के बीच में भारत ने भले ही काफ़ी सारा जो हथियार है वो एक्सपोर्ट किया हो, उसके बावजूद भी रैंक काफ़ी नीचे है। हम लोग अभी भी काफ़ी कम पोजीशन को होल्ड करते हैं। फोकस हमारा यह है कि हम लोग एक बहुत बड़ा एक एरिया कैप्चर करें डिफेंस एक्सपोर्ट के मामले में, जैसे आज के टाइम पर रशिया, यूएस जैसा यहाँ पर मार्केट देखने को मिलेगा। तो अभी हम थोड़े से पीछे, हम अपनी एक्सपेक्टेड लाइन की तरफ नहीं है। इसी चक्कर में भारत ने यहाँ पे एक टारगेट रख रखा है। टारगेट क्या है? टारगेट है हमारा कि हम लोग 2024 तक 5 बिलियन यूएस डॉलर्स तक का डिफेंस एक्सपोर्ट करेंगे। ये हमारा टारगेट है। और इस डिफेंस एक्सपोर्ट के अंदर हमें बहुत सारे जो इनिशिएटिव्स है भारत के वो मदद करने वाले हैं। What are the initiatives related to defence, आपको अलग-अलग इनिशिएटिव देखने को मिलेंगे। इसके मैं, मैं आपको डिटेल से नहीं पढ़ाऊंगा, आपको हेडिंग हेडिंग बताऊंगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है मैं भी यहाँ पे रीड ही करूँगा, तो आप इससे अच्छा इसके बारे में पढ़ लेना।
आपको पीडीएफ के अंदर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इनिशिएटिव के अंदर पहला इनिशिएटिव है defence production and export promotion policy 2020। दूसरा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा multi pronged steps towards self reliant defence sector. तीसरा आपको देखने को मिलेगा स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप और चौथा देखने को मिलेगा पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन। तो ये कुछ स्टेप्स यहाँ पे उठाए गए जहाँ पे हम लोगों ने काफ़ी सारे हथियारों को बैन किया, काफ़ी सारे हथियारों को खुद अपने देश में बनाना स्टार्ट किया, काफ़ी सारे हथियारों को एक्सपोर्ट करना चालू किया, जिसके बेसिस पर भारत का डिफेंस सेक्टर काफ़ी तेज़ी से ग्रो हुआ है। तो ये पर्टिकुलर एडिटोरियल से भी आपके लिए बहुत सारे जो पॉइंट्स हैं वो मेंस के लिए तैयार हो चुके हैं, क्योंकि एडिटोरियल पढ़ने का मकसद है मेंस के लिए पॉइंट्स को इकट्ठा करना। तो यहाँ के पर्सपेक्टिव से भी आपके पास में काफ़ी कुछ इकट्ठा हो चुका है। चलिए सर चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट एडिटोरियल पर। तो आपने यहाँ पे लगातार एक लाइव मिंट का, दो तीन इंडियन एक्सप्रेस के, तीन चार एडिटोरियल यहाँ पे कवर कर दिए हैं। अब मैं आपको The Hindu का आर्टिकल दिखाता हूँ। अब देखो इंडियन एक्सप्रेस और The Hindu के कुछ आर्टिकल्स के अंदर कंपैरिजन देखो। एडिटोरियल के अंदर वही महाराष्ट्र के पॉलिटिकल क्राइसिस के बारे में चर्चा की गई है, बिल्कुल भी यहाँ पे काम का नहीं है, आपको स्किप कर देना है। उसके बाद में एक आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, अगर मैं यहाँ पे शुरू से लेकर स्टार्टिंग के लाइन से लेकर एंड की लाइन तक भी पढ़ दूँ ना, तो अभी आप लोग एक भी पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं निकाल पाओगे, क्योंकि सब चीज़ें मैं ऑलरेडी पढ़ चुका हूँ। ठीक है यार, इतने टाइम से यहाँ पर तैयारी करवा रहे हैं, तैयारी कर रखी है, तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है चीज़ें यहाँ पर काफ़ी हद तक समझ में आने लगती हैं। जब आप लोग इस आर्टिकल को देखोगे तो ये इंडिया श्रीलंका के रिलेशंस के बारे में चर्चा करता है। क्या चर्चा करता है वो तो मैंने आपको अलग से पॉइंट्स बताए हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि वीडियो के स्टार्टिंग बताए थे, वो ना बताता है तो ये आर्टिकल भी किसी काम का नहीं है। क्या चर्चा की गई है देखो, पब्लिक के अंदर यहाँ पर एक डिस्प्यूट क्रिएट हो चुका है पूरे श्रीलंका के अंदर में, ठीक है ना। हम लोग देख पा रहे हैं कि करंट टाइम पे वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं और प्राइम मिनिस्टर है, दोनों ने यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया है। करंट टाइम पे कोई भी प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर आपको श्रीलंका के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। उसके पीछे का रीज़न है लोगों का गुस्सा। लोगों ने यहाँ पर एक तरीके से काफ़ी हद तक डिससेटिस्फाई हुए हैं सरकार के एफर्ट से। लोग काफ़ी नाराज़ रहे क्योंकि सामान बहुत महंगा हुआ। अभी करंट टाइम पे जो श्रीलंका है उसने काफ़ी सारा उधार ले रखा है, वो सारी बातें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं। तो अगले कुछ दिन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं इस देश के लिए। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पर कोई संभालने वाला ही नहीं है, प्राइम मिनिस्टर भी नहीं है और प्रेसिडेंट भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो स्पीकर है पार्लियामेंट के, भाई वही हो सकता है कि जो प्रेसिडेंट की जो पोजीशन है वो उसको फिल करें। अभी जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, जो स्पीकर है महिंदा यापा अबेवर्धने, स्टार्टिंग मैंने आपको बता दिया है पहले वाले आर्टिकल के अंदर। यही बेसिकली यहाँ पे प्रेसिडेंट बन सकते हैं आने वाले तीस दिनों के अंदर, लेकिन फ्रेश हो इलेक्शंस होना बहुत ज़्यादा मुश्किल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। मतलब इंपॉर्टेंट भी क्या कहें, इसमें कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस खाली आने वाले टाइम पर इलेक्शन होना बहुत मुश्किल है श्रीलंका के अंदर, जिस प्रकार से होंगे वो आने वाले टाइम पर पता चलेगा। तो अगेन आपने देखा ना, कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं मिलेगा। आगे आते हैं उसके बाद आपको इसी के नीचे एक और आर्टिकल देखने को मिलेगा यहाँ पर, असैसिनेशन ऑफ एबे। शिंजो एबे साहब को अभी गोलियाँ मार दी गई हैं, उसी को लेकर यहाँ पर ये आर्टिकल दिया गया है। कब प्राइम मिनिस्टर बने थे, ठीक है, जापान के प्राइम मिनिस्टर बने और इनके जब ये जापान के प्राइम मिनिस्टर बने रहे तो कैसे कैसे यहाँ पर रिलेशन रहे अलग अलग देशों के साथ में, वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। और इसके बारे में मैंने परसों चर्चा कर रखी है। परसों मैंने आपको बहुत सारे अलग से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स प्रोवाइड करवा रखे हैं इंडिया जापान के रिलेशनशिप के बारे में। आप कहोगे तो पीडीएफ के अंदर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि पीडीएफ के अंदर मैंने प्रोवाइड करवाया। तो करना क्या है मैं आप लोग को बताता हूँ। देखो, करना यह है कि आप लोग 9 जुलाई का जो The Hindu है, 9 July the Hindu newspaper by Deepak Yadav डाल देना, आपको वीडियो मिल जाएगा। पहला ही आर्टिकल मैंने डिस्कस किया है इंडिया जापान के रिलेशंस को लेकर, यानी कि आर्टिकल से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको वहाँ पे प्रोवाइड करवा रखे हैं। तो आप लोग प्लीज़ एक बार जाके टेलीग्राम को विजिट कर सकते हो, वहाँ पे 9 जुलाई के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। आपको पहला ही आर्टिकल वहाँ पे भी मिलेगा और वहाँ पे पॉइंट्स मिल जाएंगे इंडिया जापान के रिलेशनशिप को लेकर। तो अगेन देखो वही चीज़ है, तो इनको ज़्यादा घुमाने फिराने की ज़रूरत नहीं है। इसी वजह से मैंने बोला, इसी वजह से मैंने यहाँ पर कुछ आर्टिकल जो है अलग से लेना स्टार्ट कर दिए हैं। और आप लोग काफ़ी, मतलब ये इनिशिएटिव आपको काफ़ी पसंद आया, इतने सारे लोगों का रिकमेंडेशन था, बहुत सारे लोग यहाँ पर कह रहे थे सर ऐसा कर लो, The Hindu के अंदर इतना अच्छा आर्टिकल नहीं आ रहा है। तो मैंने भी देखा तो यहाँ पे वाकई में ऐसा कुछ लगा, तो ही उसके बाद जाके ये स्टेप उठाया गया, ठीक है ना। बाकी अभी हमारे पास एक एडिटोरियल है जो कि ज़बरदस्त है आज का, लेकिन वहाँ पर भी जो पॉइंट्स है कुछ स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट नहीं है। ये बेसिकली यहाँ पर ये वाला जो आर्टिकल है ये किसके बारे में बात करता है, ये ज़ुबैर के बारे में बात करता है। अगेन इसको भी आप लोग स्किप कर सकते हो। आते हैं एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर, ये वाला। इस आर्टिकल को यहाँ पर इन दोनों ऑथर ने लिखा है। ये बात करता है रोड टू प्रोडक्टिविटी। आर्टिकल की हेडिंग पढ़ के समझ में आ जाता है कि हाँ ये हमारे पेपर से लिंक होगा। सभी एडिटोरियल को पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है, स्टडी करना इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्वालिटी स्टडी करना ज़रूरी है, क्वांटिटी में करना ज़रूरी नहीं है। क्वालिटी इस प्रकार से करो, एडिटोरियल जब पढ़ो तो पॉइंट्स निकाल के रख लो। इंडियन एक्सप्रेस के मैंने इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पढ़ाए, सारे पॉइंट्स आपको मैंने पीडीएफ के अंदर प्रोवाइड करवा दिए हैं। वहाँ पे उन पॉइंट्स को अपने पास में कॉपी पेस्ट करके रख सकते हो। जब तक आपके पास में कंटेंट तैयार नहीं होगा तब तक आप कितने ही साल का न्यूज़पेपर पढ़ लो, पढ़ोगे याद कर रखना बहुत मुश्किल रहेगा। पढ़ोगे स्किप करोगे, पढ़ोगे हटाओ, पढ़ो हटाओ, तो वो याद रखना बहुत मुश्किल है। इसी वजह से पॉइंट्स मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। और ख़ास बात यह है कि जो भी आपको पॉइंट्स प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, आप लोग जब मंथ के लास्ट में किसी मंथली कंपाइलेशन को उठाओगे तो वही पॉइंट्स आपको वहाँ पे भी मिलेंगे, ठीक है ना। चलो फिलहाल बहुत लेक्चर हो गया, अभी यहाँ पे बात करते हैं रोड टू प्रोडक्टिविटी। ये क्या चर्चा करते हैं, देखो यहाँ पे इन्होंने हेडिंग क्या दी है, investing in roads reduces travel time. अगर आप लोग सड़कों पर पैसा खर्चोगे तो ट्रैवल टाइम थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि अभी सड़कें ख़राब हैं तो अपने काम पर पहुंचने में लेबर को थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। तो सड़कें अच्छी हो जाएंगी तो यहाँ पे वहाँ पे पहुँचने में समय थोड़ा सा कम लगेगा, इकोनॉमिक आउटपुट बढ़ेगा, ह्यूमन डेवलपमेंट बढ़ेगा, ऐसा यहाँ पर ये बोलते हैं। तो एक कुछ एक अलग से ही आर्टिकल आज पब्लिश हुआ है।
इंटरेस्टिंग है तो इसको यहाँ पे डिस्कस करते हैं। हालांकि जो पॉइंट्स है वो थोड़े से मजबूत कॉन्क्रीट पॉइंट्स जो होते हैं ना वो यहाँ पे नज़र नहीं आते हैं, लेकिन डिस्कस करते हैं। देखो क्या क्या मेंशन किया इन्होंने यहाँ पर। बोला कि देखो पेंडेमिक, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक सभी को पता है, इसमें लॉकडाउन वगैरह लगा। अभी यहाँ पे भारत का एक टारगेट है, टारगेट यह है कि हम लोग को आने वाले टाइम पर पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी को जनरेट करना है, पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी तक हमें पहुँचाना है, ठीक है ना। ये हमारा एक टारगेट आपको देखने को मिल जाएगा। और हमने देखा कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में क्या होता है, सब कुछ शटडाउन हो जाता है, ये जो सपना है थोड़ा सा कम हो जाता है क्योंकि यहाँ पे इकोनॉमिक लॉस देखने को मिला। और इकोनॉमिक जो लॉस है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे कौन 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 सी जगह पर देखने को मिला, तो सबसे ज़्यादा कुआलालंपुर के मार्केट में देखने को मिला, मनीला में देखने को मिला, दिल्ली में देखने को मिला, मुंबई में देखने को मिला। यहाँ पे हर हर सप्ताह हज़ारों करोड़ रुपए का नुकसान हो रहा था, ऐसा यहाँ पे बोला गया, क्योंकि इंडस्ट्रियल एरियाज है, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर बोला गया। फिर ऑथर मेंशन करते हैं ट्रैवल टाइम को, ट्रैवल ट्रैवल टाइम के ऊपर, ट्रैवल टाइम पे एक हेडिंग देते हैं। इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया कि देखो हर एक शहर का अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि इन्होंने पहले ये बोला कि सबसे बड़े बड़े शहर दिल्ली, मुंबई, कुआलालंपुर, मनीला, यहाँ पे सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है। फिर ऑथर मेंशन करते हैं देखो हर एक शहर का एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, देखो वो ना अपनी इकोनॉमी प्रोडक्टिविटी के अंदर एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दे रहा है। उस एरिया के अंदर बहुत सारे जो लेबर है वो काम कर रहे हैं, वहाँ उस एरिया के अंदर एक बहुत बड़ा लेबर मार्केट देखने को मिल रहा है, ऐसा बोला। अब ऑब्वियस ही बात है, देखो जो लेबर वर्कफोर्स है उसको यहाँ पे अपनी जगह पे जहाँ पे वो काम कर रहे हैं वहाँ पे पहुँचने में ना थोड़ा सा ज़्यादा समय लग रहा है। 2016 की एक रिपोर्ट है जहाँ पे बोला गया बेंगलुरु के अंदर एक घंटे का रास्ता, मतलब आप कह सकते हो 22 किलोमीटर का रास्ता एक घंटे में कवर हो रहा है। दिल्ली के अंदर 25 किलोमीटर का रास्ता एक घंटे में कवर हो रहा है। चेन्नई के अंदर आप कह सकते हो एक घंटे में 33 किलोमीटर का रास्ता ही कवर हो पाता है। मतलब आप देख पा रहे हो एक घंटे में 25 किलोमीटर, एक घंटे में 33 किलोमीटर। जो ट्रैवल टाइम टू वर्क है वो स्लोएस्ट है, ये बहुत कम है। लोग जो है घर से निकल रहे हैं फिर अपने काम तक पहुंच पा रहे हैं, उसमें ही बहुत ज़्यादा टाइम लग पा रहा है, ऐसा यहाँ पे बोला गया, ठीक है ना। अब लोग घर से निकल रहे हैं, अपने काम पे पहुंच रहे हैं, इसमें बहुत टाइम लग रहा है। इसके पीछे का रीज़न रीज़न है ख़राब सड़कें। तो जो ट्रैवल टाइम है लगातार बढ़ता जा रहा है, ऐसा बोला गया। और पेंडेमिक ख़त्म हुआ, पेंडेमिक के बाद भी आप देखोगे ट्रैवल टाइम लगातार बढ़ता जा रहा है। रीज़न क्या है, सड़कों पर बारिश में बहुत बड़े बड़े गड्ढे पड़ जाते हैं और जितना यहाँ पे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा मार्केट के अंदर उतनी ज़्यादा इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी कम होती चली जाएगी। वर्कर थोड़ा लेट पहुँचेगा, काम थोड़ा कम होगा, इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी थोड़ी सी कम रहेगी। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें सिटी के ओवरऑल पर्सपेक्टिव से, तो इकोनॉमिक आउटपुट से, तो हमें इकोनॉमिक आउटपुट इतना मिलेगा नहीं क्योंकि काम जो है वो देरी से स्टार्ट होगा। देखो यहाँ पे मेंशन करते हैं कि देखो ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि जो छोटा रास्ता होगा ना, अगर मतलब आपकी रोड बहुत अच्छी है तो आपको समय भी थोड़ा सा कम लग रहा है।
ट्रैफिक कम हो रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे समय भी कम लग रहा है, तो लोगों का टाइम भी बच रहा है, हेल्थ भी अच्छी लग रही है, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक के अंदर फंसे और ट्रैफिक के अंदर वही पोल्यूशन हो रहा है, उससे यहाँ पर हेल्थ वगैरह के ऊपर भी एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। तो वो चीज़ें भी यहाँ पर बिल्कुल आपको सही देखने को मिलेंगी जब अगर रोड अच्छी होगी तो। तो ओवरऑल यहाँ पर रोड की कनेक्टिविटी बात करती है एक इफेक्टिव लेबर मार्केट की तरफ। तो अगर आप लोग को एक अच्छा लेबर मार्केट चाहिए तो उसके लिए आपको थोड़ा सा रोड के ऊपर भी वर्क करना होगा, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया, ठीक है ना। अब एक चीज़ और बताई गई कि देखो अगर रोड अच्छी करोगे तो इससे एक और ग्रोथ देखने को मिल सकती है। वो ग्रोथ क्या देखने को मिल सकती है, अगर रोड अच्छी होगी तो लोग टैक्स देना चाहेंगे, रोड ख़राब होगी उतनी गालियाँ बकेंगे कि भाई रोड कैसी है ये। तो यहाँ पे रोड अगर अच्छी होगी तो इससे इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर इंक्रीमेंट तो होगा, साथ ही साथ में आप कह सकते हो लोग यहाँ पे मोटिवेट होंगे टैक्स पे करने के लिए, हाँ यार बहुत आराम से पहुँच गए अपनी जगह पे, बहुत कम समय पहुँच गए, लोगों का कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा, लोग टैक्स पे करेंगे, ठीक है ना। तो आप कह सकते हो जितने भी शहर आपको देखने को मिल रहे हैं इनको यहाँ पे ये जो रोड वगैरह है इसको जो आप लोग देख रहे हो एक खर्चे के हिसाब से मत देखो, आप ये देखो रोड के ऊपर थोड़ा सा काम करो और ये देखो कि आने वाले टाइम पर इससे कितना रेवेन्यू जनरेशन हो सकता है। तो जो सिटी का रेवेन्यू बेस है, शहर का जो यहाँ पर आप कह सकते हो इनकम है, वो काफ़ी हद तक यहाँ पे बढ़ सकती है अगर हम लोग इस रोड को थोड़ा सा फिक्स कर सकें, रोड के ऊपर जो गड्ढे हैं उनको फिक्स कर सकें और ट्रैवल टाइम थोड़ा सा कम कर सकें तो, ठीक है ना। तो ये चीज़ें यहाँ पे ऑथर ने मेंशन करी हैं। फिर ऑथर मेंशन करते हैं बिल्कुल लास्ट में, लास्ट में ये बोलते हैं कि देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हमारा हमारा जो गोल है पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी तक का, उसको अचीव करने के लिए यहाँ पर ये भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप रहेगा ताकि हम लोग अपने रोड्स के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़्यादा कर सकें और आप कह सकते हो कि यहाँ से जो प्रोडक्टिविटी है उसको बढ़ा सकें। तो ये टैक्स वाली बात मैंने आपको बताई, वो चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। लास्ट में जो पॉइंट बताया ये आपको देखने को मिलेगा। रोड अच्छी होगी, रोड के अंदर इन्वेस्टमेंट करोगे तो टाइम तो कम होगा, साथ ही साथ इकोनॉमिक आउटपुट भी आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। मैंने आपको बताया बारिश में गड्ढे वगैरह पड़ जाते हैं, ट्रैवल टाइम जो है बढ़ जाता है, वो चीज़ यहाँ पे बताई गई हैं। तो इस पर्टिकुलर एडिटोरियल के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको इतनी सी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, ठीक है ना। बाकी आपको पता होगा text and context, text and context मैं आपके साथ में डिस्कस कर ही चुका हूँ, ये IT act वाला जो यहाँ पे पूरा का पूरा आर्टिकल था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे, एडिटोरियल्स थे जो कि बेहद इंपॉर्टेंट थे, यह हमने अभी यहाँ पर डिटेल से डिस्कस कर लिए हैं। अब हम लोग चलते हैं अपने प्रीलिम्स के क्वेश्चन की तरफ। तो प्रीलिम्स के क्वेश्चन का आज का आंसर क्या है? क्वेश्चन 2017 का था कि what is the purpose of ELISA, evolved laser interferometer space antenna का पर्पस क्या है? तो option A to detect neutrinos, option B to detect gravitational waves. तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या देखने को मिल जाएगा? करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा इसका बी, ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करने के लिए एलिसा का एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिलता है। I hope आपने यहाँ पर इसको अच्छे से क्लियर कर लिया है।
देखो यार, वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर सकते हो। डेढ़ घंटे का ऑलरेडी वीडियो पहुंच चुका है, आपको बहुत मदद मिली होगी, बहुत कुछ जाना होगा। अब आप देख पा रहे हो कि वीडियो की प्रोडक्टिविटी, वीडियो से जो बेनिफिट मिल रहा है वो कितना भरपूर मात्रा मिल रहा है। काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों ने सीखी हैं, ऐसा नहीं है कुछ भी इंपॉर्टेंट छूट रहा हो। The Hindu की सभी चीज़ें कवर हो रही हैं, उसके अलावा The Hindu के अंदर जो नहीं कवर हुआ है, जो दूसरी चीज़ों में कवर हुआ है, वो सब आपके साथ में डिस्कस किया जा रहा है, चाहे वो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट हो, इंडियन एक्सप्रेस हो, एक्सप्लेनर सेक्शन हो, एवरीथिंग। तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री होकर आप डेढ़ घंटा इस वीडियो के अंदर इन्वेस्ट करो, आपको बहुत मदद मिलेगी। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने इस पर्टिकुलर लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।